नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Rahul odda mathematics classes पर। साथियों, हम पढ़ रहे हैं रेलवे ghatna chakra maths, जिसके अंदर टॉपिक पढ़ रहे हैं Trigonometry. और Trigonometry के हम एक क्लास कंप्लीट कर चुके हैं जिसके अंदर हमने 20 क्वेश्चन कंप्लीट किए थे। तो साथियों, अगर आपने इसकी पहली क्लास को नहीं देखा है तो पहले आप उसे देख लीजिए। कहाँ से देख सकते हैं, या तो आप playlist में जाकर देख सकते हैं या फिर मैंने इसका डिस्क्रिप्शन लिंक दे दिया, वहाँ जाकर देख सकते हैं। तो साथियों, आज की क्लास को शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। तो आइए साथियों शुरू करते हैं आज की क्लास सेकंड, और सेकंड क्लास के अंदर हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 21। तो देखना, मैं सीधा आपको क्वेश्चन नंबर 21 की ओर लेके चलता हूँ। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 21 देखेंगे, यदि x बराबर ए सेक थीटा, यदि x बराबर a sec theta plus b tan theta और दिया है y बराबर, और y बराबर दिया है b sec theta, b sec theta plus a tan theta. बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है। ये दो हमें इक्वेशन दी हैं, ये दो रिलेशन दिए हैं, तो पूछा है तो x square minus y square बराबर क्या होगा। इसने पूछा x square minus y square बराबर क्या होगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखना, अभी तो आपको मैं सॉल्व करा रहा हूँ, लेकिन एग्जाम के अंदर आपको आज के बाद कभी भी इस तरीके से क्वेश्चन आता है तो सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं, डायरेक्ट हम आंसर दे देंगे। लेकिन अभी मैं आपको यहाँ पर सॉल्व करा रहा हूँ, तो देखना कैसे करेंगे। आप यहाँ रिलेशन देख रहे हैं, हमें क्या चाहिए, x square minus y square. तो एक्स स्क्वायर कब आएगा, तो यहाँ देखेंगे हमें इसका स्क्वायर करना पड़ेगा। तो बताना, जब इसका स्क्वायर करेंगे तो आप देखेंगे हमें मिलेगा एक्स स्क्वायर बराबर, बोथ साइड स्क्वायर कर देंगे, दोनों साइड में स्क्वायर कर देंगे, इसका स्क्वायर एक्स स्क्वायर बराबर, इसका स्क्वायर करेंगे तो आप देखेंगे a square sec square theta plus b square tan square theta plus two a b sec theta into tan theta. समझ रहे हैं फॉर्मूला कौन समझ जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर यानी कि a square plus b square plus two a b, यानी इस पूरे का square a square sec square theta plus इस पूरे का स्क्वायर यानी b square tan square theta plus two a b, two a b और इन दोनों का multiply sec theta into tan theta. इसी तरीके से आप वाई स्क्वायर कर देंगे, इसी तरीके से आप वाई स्क्वायर कर देंगे, आप देखेंगे b square sec square theta plus a square tan square theta plus two a b sec theta into tan theta. ठीक है भाई, बोथ साइड हमने क्या कर दिया स्क्वायर, लेकिन हमें क्या चाहिए x square minus y square. तो बताना, यानी कि हम एक्स स्क्वायर में से बाई स्क्वायर क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, तो माइनस कर देंगे भाई, ठीक है, माइनस कर देंगे, माइनस कर देंगे, माइनस कर देंगे, बिल्कुल सही है। आप देखिए यहाँ से हम माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा x square minus y square बराबर।
आप देखेंगे ये प्लस और ये माइनस दोनों सेम हैं तो कैंसिल हो जाएंगे भाई। यहाँ आप देखेंगे A square sec square theta और आप यहाँ देख रहे हैं A square tan square theta, यहाँ देख रहे हैं B square sec square theta. तो देखना यहाँ भी ए स्क्वायर है और यहाँ भी ए स्क्वायर है, लेकिन ये प्लस का है और ये किसका है, हमारा माइनस का है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ए स्क्वायर कॉमन ले लेंगे। क्या ले लेंगे, ए स्क्वायर कॉमन ले लेंगे। तो बताना जब कॉमन ले लेंगे तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ एक बार दोबारा से देखना, ये बचेगा यहाँ पर, यानी कि सेक स्क्वायर थीटा। समझ रहे हैं भाई, ए स्क्वायर कॉमन ले लिया, कहाँ कहाँ से, यहाँ से और यहाँ से। तो बताना यहाँ क्या बचेगा, माइनस का साइन है भाई, माइनस क्या बचेगा, टेन स्क्वायर थीटा, सही है। इसी तरीके से आप देखेंगे प्लस, यहाँ देखेंगे हमारा क्या है, बी स्क्वायर है और ये हमारा क्या है, यहाँ भी बी स्क्वायर है, तो प्लस बी स्क्वायर यहाँ भी कॉमन ले लिया और यहाँ देखेंगे हमें मिलेगा tan square theta minus sec square theta. आया समझ कि नहीं आया भाई, आया समझ? यहाँ तक तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। बी स्क्वायर मैंने कॉमन ले लिया, यहाँ क्या बचेगा, टेन स्क्वायर थीटा प्लस का था, ये हमारा माइनस का, तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। अब आप यहाँ से देखेंगे, अगर आपने पहली वाली क्लास देखी तो वहाँ पर मैंने एक फॉर्मूला लिखाया था कि sec square theta minus tan square theta, sec square theta minus tan square theta बराबर वन होता है। इसके साथ मैंने दो फॉर्मूले और लिखाए थे, अगर आपने पहली क्लास देखी तो आप जरूर आपके याद होगा भाई। तो आप देखेंगे ये हमारा किसके बराबर हो जाएगा, वन के बराबर, यानी कि x square minus y square बराबर ए स्क्वायर। भाई वन का मल्टीप्लाई ए स्क्वायर में करेंगे क्या रहेगा, ए स्क्वायर रहेगा। लेकिन यहाँ देखना ये हमारा फार्मूला नहीं होता tan square minus sec square theta, हमारा होता है sec square theta minus tan square theta. तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ से माइनस कॉमन ले लेंगे, यहाँ से हम क्या करेंगे, माइनस कॉमन ले लेंगे। जब आप माइनस यहाँ से कॉमन लेंगे, चलो अगले स्टेप में कर देता हूँ, आप कंफ्यूज ना हो जाए, अगले स्टेप में कर देता हूँ, कोई बात नहीं। माइनस कॉमन ले लेंगे भाई, यहाँ से माइनस कॉमन क्यों ले रहे हैं, क्योंकि मुझे साइन चेंज करने हैं, जो हमारा माइनस का है वो प्लस का करना है और जो प्लस का है वो मुझे माइनस का करना है। तो माइनस कॉमन लेंगे बी स्क्वायर, आप देखेंगे अंदर जो प्लस वाला है वो तो माइनस का बन जाएगा, जो माइनस वो प्लस का बन जाएगा, यानी हो जाएगा आपका सेक स्क्वायर थीटा, ये माइनस का था प्लस का बन गया, ये हमारा प्लस का ये बन जाएगा माइनस का। ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि भाई sec square theta minus tan square theta बराबर वन होता है, यानी कि इसकी भी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। आप यहाँ से देखेंगे x square minus y square बराबर a square minus b square, यानी कि इसकी वैल्यू क्या होगी वन, और वन का मल्टीप्लाई बी स्क्वायर में करेंगे क्या रहेगा, बी स्क्वायर। आपको आंसर मिलेगा क्या, a square minus b square. यहाँ से क्या मालूम पड़ेगा कि एक्स और वाई थे ये, तो x square minus y square उसका बराबर a square minus b square. इसी तरीके से आपके दो रिलेशन और होते हैं, वो भी लिख लेते हैं। आज के बाद कभी भी आप इस तरीके से सॉल्व ना करें, इस तरीके से आप इसे प्रॉपर्टी के तौर पर इस रिलेशन को आप याद रखें, यानी एक्स बराबर वाई बराबर दे दिया। आप यहाँ देखेंगे, देखो यहाँ सेक था और टेन था, अगले में भी सेक और टेन है, लेकिन पहली वाली इक्वेशन में सेक के साथ क्या था ए, अगली वाली में सेक के साथ क्या होगा बी हो गया। आप देखेंगे टेन के साथ क्या था बी और यहाँ टेन के साथ क्या होगा ए, यानी ये हमारे सेक और टेन के साथ जो भी हमारे होते हैं सिंबल ए और बी हैं, ये हमारे चेंज हो जाते हैं। तो आप क्या करेंगे direct x square minus y square बराबर a square minus b square, इस तरीके से डायरेक्ट। इसके साथ मैं दो रिलेशन और लिखा रहा हूँ, आया समझ भाई? इसका अगर आप आंसर देखेंगे तो कौन सा हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन आपका हो जाएगा। तो इसे मिटा दो, कोई दिक्कत नहीं, इसे मिटा देता हूँ, नोट कर लेना। अब यहाँ से दो क्वेश्चन और बनेंगे, कौन कौन से बनेंगे उन्हें भी लिख लीजिए। देखो हमें जो पढ़ना है ना एकदम अच्छी तरीके से पढ़ना है, ऐसा नहीं। देखो मैंने पहली क्लास में आपसे बोला था कि ये मैं 112 क्वेश्चन तो आपको कंप्लीट कराऊंगा ही कराऊंगा, इसके साथ नए नए और क्वेश्चन क्या बन सकते हैं वो भी आपको कंप्लीट कराऊंगा। तो यहाँ से देखना दो क्वेश्चन और क्या बन सकते हैं। तो आप लिखेंगे जैसे हमने एक तो एक तो हमारा रिलेशन यही होगा x बराबर ए सेक थीटा, दोबारा से लिख देता हूँ, plus b tan theta, y बराबर हो गया b sec theta plus a tan theta. ये रिलेशन हुआ तो हमें निकल के आया x square minus y square बराबर a square minus b square. दूसरा रिलेशन यहाँ से और क्या बनेगा, आप देखें a cosec theta, a cosec theta plus b cot theta बराबर अगर एस एक्स है, या फिर देखो भाई इस चीज़ को मैं इधर लिख दिया, इससे कोई परेशान होने की जरूरत नहीं, या फिर यहाँ भी एक्स लिख सकते हैं। चलिए ऐसे लिख देता हूँ, आप कहेंगे क्या लिख दिया, एक्स बराबर ए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, cosec theta plus b cot theta. दूसरा बाई बराबर आप देखेंगे b cosec theta plus b, sorry क्या कर दिया, हाँ ठीक है, ए कॉट थीटा। समझ रहे हैं आप, देख रहे हैं यहाँ भी कोसेक, यहाँ भी कोसेक, यहाँ भी कॉट, यहाँ भी कॉट, लेकिन ऊपर ए था नीचे बी है, यहाँ ऊपर बी था यहाँ नीचे नहीं है ए है। इसमें भी रिलेशन जो निकल के आएगा हमारा यही निकलेगा, x square minus y square बराबर a square minus b square. समझ गए? तो आपको ये पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं, इस तरीके जैसे मैंने ये किया तो आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं। अगर आपको इस तरीके से एग्जाम के अंदर पूछ लिया तब भी आंसर हमारा सेम होगा, और पूछा जा सकता है भाई हमारा एक बार ये आ गया अब ये पूछ सकता है। तीसरा जो रिलेशन है वो लिखना, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे a sine theta plus b cos theta बराबर मान लीजिए एक्स है, ठीक है। अब आपसे पूछा है b cos theta minus a sine theta बराबर बाई, तो इनमें जो रिलेशन होता है हमारा वो होता है a square plus b square बराबर x square plus y square. ये भी आप भाई नोट कर लेना। यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चन और भी करा रहा हूँ, और क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, समझ गए। एक क्वेश्चन आपका ये था, दो क्वेश्चन आपके ये भी बन सकते हैं। देखो भाई ghatna chakra math तो ऐसा तो है नहीं मैं अकेला पढ़ा रहा हूँ या आप अकेले पढ़ रहे हैं, भाई बहुत सारे टीचर पढ़ा रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट भी पढ़ रहे हैं ghatna chakra math के लिए। तो आपको अगर एग्जाम निकालना है, एग्जाम क्रैक करना है, तो हमें उनसे थोड़ा सा अलग भी पढ़ना होगा, ठीक है, एडवांस भी थोड़े से क्वेश्चन पढ़ने होंगे। तो ये मैंने भाई आपको बता दी ये इनकी प्रोबेबिलिटी है एग्जाम के अंदर आने की, ठीक है, ये नोट कर सकते हैं। यहाँ आपने देखा A sine theta plus B cos theta, यहाँ हमारा साइन चेंज हो जाता है, यहाँ किसका हो जाता है, माइनस का होता है, यहाँ दोनों जगह प्लस था। तो अब देखें A square plus B square बराबर X square plus B Y square. अब यहाँ से और क्वेश्चन क्या बन सकता है, ध्यान से देखना, क्वेश्चन आप लिखेंगे, ये मिटा दूं, देखिए भाई बिल्कुल जल्दबाजी हमें नहीं करना है, जो भी पढ़ना है, जो भी पढ़ना है, जितना भी पढ़ना है एकदम ठोस पढ़ना, सॉलिड पढ़ना है। अगर वहाँ से क्वेश्चन आए तो हमारा छूटना नहीं चाहिए। देखो ज़्यादा पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं, आपने सारे टॉपिक कंप्लीट कर लिए, ठीक है, सारे टॉपिक कंप्लीट कर लिए, लेकिन ढंग से आपका एक भी टॉपिक कंप्लीट नहीं, क्या फ़ायदा है। चाहे आपका एक ही टॉपिक कंप्लीट हो लेकिन अच्छी तरीके से कंप्लीट होना चाहिए। अगर आपका एग्जाम के अंदर वहाँ से क्वेश्चन आता है तो क्वेश्चन आपका छूटना नहीं चाहिए किसी भी हालात में, ठीक है। चलिए अब यहाँ से क्वेश्चन क्या बन सकता है, जैसे आप क्वेश्चन देखेंगे sine theta minus cos theta, sine theta minus cos theta बराबर दे दिया seven upon thirteen, seven upon thirteen. हमसे पूछेगा कि बताइए cos theta plus sine theta बराबर लगा दिया क्वेश्चन मार्क, इसकी वैल्यू पूछ रहा है। अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएं तो आप देखें यही वाली चीज़ है भाई, यही वाली चीज़ है सेम। यहाँ देखिए भाई sine theta minus cos theta, आप देखिए cos theta minus sine theta. आप इससे परेशान ना हो कि यहाँ हमारा कॉस माइनस दे दिया, यहाँ हमारा साइन माइनस दे, इससे परेशान नहीं होना, बस आपको ध्यान रखना है अगर यहाँ कॉस माइनस का है तो अगले वाले में कॉस प्लस का होना चाहिए, अगले वाले में कॉस क्या होना चाहिए, प्लस का होना चाहिए, यानी चेंज होने चाहिए हमारे, और साइन भी चेंज होने चाहिए। अब आप यहाँ से देखेंगे, देखिए साइन के साथ हमारा क्या था यहाँ पर ए था, और आप देख रहे हैं साइन के साथ यहाँ कुछ नहीं, कुछ नहीं यानी कि हम इस चीज़ को क्या ये नहीं लिख सकते साइन थीटा इंटू वन, बिल्कुल लिख सकते हैं, यानी ए की जगह हमारा क्या यहाँ पर वन है, यहाँ पर ए बराबर हमारा क्या है, ए बराबर हमारा क्या है वन है। इसी तरीके से आप देखें बी बराबर हमारा क्या है वन है, बी बराबर भी क्या है हमारा वन है, और आप देखें x बराबर हमारा क्या है सेवन अपॉन थर्टीन है। हमें इसकी वैल्यू निकालनी है, मुझे नहीं पता क्या है, क्वेश्चन मार्क लगा दिया मैंने, मान लिया इसकी वैल्यू p निकलेगी, तो बताना कैसे सॉल्व करेंगे, क्या रिलेशन लिखा है मैंने, A square plus B square, ए की जगह कितना वन, यानी कि वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर बराबर सेवन अपॉन थर्टीन का स्क्वायर प्लस पी स्क्वायर। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं भाई, हमें इसकी वैल्यू चाहिए। अब इसके बराबर मुझे पता नहीं क्या है, मैंने मान लिया इसकी वैल्यू p है। जब इस तरीके से हम लगाएंगे इसे, इस वाले फॉर्मूले को, तो आप देखेंगे ए का स्क्वायर, ए की जगह कितना वन, वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर बराबर सेवन अपॉन थर्टीन का स्क्वायर प्लस पी स्क्वायर। बस सॉल्व कर दिए, एक का स्क्वायर एक होगा, यहाँ भी एक का स्क्वायर एक, एक और एक कितना हो जाएगा दो हो जाएगा बराबर। इस चीज़ को इधर ले आता हूँ माइनस सात का स्क्वायर उनचास हो जाएगा अपॉन तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन होगा बराबर पी स्क्वायर। आप देखें वन सिक्सटी नाइन के टू में मल्टीप्लाई करेंगे, दो नंबर अठारह और दो छक्के बारह और एक तेरह, दो एकम दो और एक तीन, तीन सौ अड़तीस और फोर्टी नाइन माइनस कर दें, अठारह में नौ जाएगा नौ, बारह में चार जाएगा आठ, यानी कि दो सौ नवासी बचेगा। इसे सॉल्व करने के बाद दो सौ, इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे three thirty eight minus forty nine कितना है two eighty nine upon one sixty nine बराबर आपका क्या हो जाएगा पी स्क्वायर, बराबर क्या है आपका पी स्क्वायर। हमें पी की वैल्यू निकालनी है तो दोनों तरफ क्या लगा देंगे स्क्वायर रूट लगा देंगे।
आप देखेंगे P बराबर कितना हो जाएगा भाई, P स्क्वायर का स्क्वायर रूट कितना आएगा, P आएगा, और इस 289 का स्क्वायर रूट कितना होता है 17 अपॉन इस 169 का स्क्वायर रूट कितना होगा 13, यानी इस P की वैल्यू कितनी आई 17 अपॉन 13, यानी cos theta plus sorry cos theta plus sine theta बराबर हमारा कितना हो जाएगा सेवन अपॉन थर्टीन। इसका आंसर क्या होगा सेवन अपॉन थर्टीन। एक क्वेश्चन और दे रहा हूँ, इसका आप मुझे कमेंट करके आंसर बताएंगे, इसे मैं सॉल्व नहीं कराऊंगा, समझ गए भाई। अब आप देख रहे हैं कितना अच्छा क्वेश्चन है, और यही वाला क्वेश्चन है, यही वाली चीज़ है, कुछ अलग नहीं है। लेकिन अगर आप इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करेंगे तो भाई एग्जाम के अंदर सॉल्व नहीं कर पाते, अगर मैं नहीं बताता तो। और भाई ये क्वेश्चन आ सकता है, क्यों नहीं आ सकता, क्योंकि क्वेश्चन तो यही वाला है हमारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे एक और, अगला क्वेश्चन देखेंगे two cos theta minus sine theta, two cos theta minus sine theta बराबर कितना दिया one upon root two, one upon root two. हमसे पूछा है two sine theta plus cos theta, two sine theta plus cos theta, इसकी वैल्यू क्वेश्चन मार्क। यही वाली चीज़ है भाई, यही वाली चीज़ है। तो आप देखेंगे यहाँ ए की जगह कितना दे दिया, ए बराबर कितना दे दिया, दो दे दिया, बी बराबर क्या है, कुछ नहीं, यानी कि वन है। आप देखेंगे एक्स बराबर क्या है, यानी कि ये हो गया हमारा, ये हमारा एक्स बराबर, इसका मुझे पता नहीं, ये मैंने क्या मान लिया, पी मान लिया। भाई पी मुझे बताना इसका आंसर कितना है, कमेंट करके बताना, मैं नहीं बताऊँगा उसे, ठीक है। चलिए मैंने बहुत ज़्यादा टाइम ले लिया, लेकिन आप इससे परेशान ना हो कि मैंने टाइम लिया है, क्योंकि देखो भाई मैं आपको बता के चल रहा हूँ कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं। अगर आपको भाई इससे दिक्कत है कि हमें इस तरीके से नहीं पढ़ना, हमें जो वही पढ़ना है जो बुक में दे रखा है, तो मुझे आप कमेंट करके बता सकते हैं, आपके लिए मैं नहीं पढ़ाऊँगा भाई, लेकिन मैं कहूँगा अगर आप एग्जाम निकालना चाहते हैं तो इस तरीके के क्वेश्चन ज़रूर पढ़ें भाई, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी टू, यदि tan theta plus sec theta बराबर एक्स, यदि tan theta plus sec theta बराबर एक्स, हमसे पूछा है, हमसे पूछा है इसने टेन थीटा का मान। देखिए कितना प्यारा सा क्वेश्चन, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है। सबसे पहले हम इसकी ट्रिक की बात कर लेते हैं, सबसे पहले हम इसकी ट्रिक की बात कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट बताऊंगा, कॉन्सेप्ट है क्या। तो देखना यहाँ लिखना, यदि sec theta plus tan theta बराबर ए हो, लिख लेना से, यदि sec theta plus tan theta बराबर ए हो तो यहाँ आप बनाएंगे एक राइट एंगल ट्रायंगल, समकोण त्रिभुज बनाएंगे आप यहाँ पर, यहाँ आप समकोण त्रिभुज बनाएंगे, इससे आप थीटा मान लेंगे। जब आप इसे थीटा मानेंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, लंब हो जाएगा एंड परपेंडिकुलर, ये आपका बेस हो जाएगा, ये आपका कर्ण हो जाएगा एंड हाइपोटेनियस। तो देखेंगे ये जो आपका जो कर्ण होगा ये हो जाएगा आपका ए स्क्वायर प्लस वन, ये हो जाएगा आपका ए स्क्वायर माइनस वन, और ये हो जाएगा आपका टू ए। अगर क्वेश्चन के अंदर sec theta plus tan theta की वैल्यू दे रखी है तो हम यहाँ से लंब, आधार और कर्ण तीनों चीज़ें निकाल सकते हैं। देखना इस चीज़ को यहाँ पर लगा दीजिए। अब अभी ट्रिक की बात कर रहा हूँ, कॉन्सेप्ट बताऊंगा, परेशान ना हो। तो हम देखेंगे ए की जगह कितना दे दिया है, ए की जगह हम क्या दे दिया है, एक्स दे दिया भाई। ए की जगह हम क्या दे दिया है, एक्स दे दिया है। चलिए ए की जगह x है तो ए की जगह x लिख देंगे, तो आप देखिए ए की जगह x लिखेंगे एक्स स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा, ये हमारा एक्स स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा, ये हमारा क्या हो जाएगा टू ए, और ये हमने क्या माना, थीटा माना। क्वेश्चन के अंदर हमें टेन थीटा पूछा है, तो बताना भाई साहब टेन थीटा बराबर क्या होता है। आप देखेंगे टेन थीटा बराबर होता है लंब बट्टे आधार, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। हमारा थीटा ए लिया तो हमारा लंब कौन सा हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा, और आधार कौन सा, यानी कि ये टू ए, और ये हमारा क्या होता है कर्ण। ये हमें हमारा चेंज नहीं होता, ये हमारा 90 डिग्री, और 90 डिग्री के सामने हमारा हमेशा क्या होता है, कर्ण होता है, हाइपोटेनियस होता है। तो टेन थीटा और लंब बट्टे आधार, लंब क्या है x square minus one upon आधार क्या है, सॉरी टू ए क्यों कर दिया, सॉरी एक्स हो गया, क्या हो जाएगा टू एक्स, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, मैंने आपको समझाने के लिए टाइम लिया है, सच बता रहा हूँ, वरना मैं तो इसका आंसर 10 सेकंड के अंदर दे दूंगा, 10 नहीं और 5 सेकंड के अंदर दे दूंगा, क्योंकि मुझे तो पता है भाई ये एक्स है तो ये क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर प्लस बनेगा, ये मेरा एक्स स्क्वायर माइनस वन बनेगा, ये हमारा क्या बनेगा टू एक्स बनेगा। आप देखना इसका जो आंसर है टेन थीटा का वो कितना आ रहा है, डी ऑप्शन, यानी कि x square minus one upon two x आ गया। तो ये तो आपका था कॉन्सेप्ट, ठीक है, सॉरी ट्रिक। अभी हम करेंगे कॉन्सेप्ट के बाद, लेकिन इससे पहले एक चीज़ और समझ लीजिए। चलिए पहले इसकी कॉन्सेप्ट बता देता हूँ, ठीक है, उसके बाद समझाता हूँ दूसरी चीज़। तो देखना जब भी एग्जाम के अंदर sec theta plus tan theta दे दे, एक ही बात है भाई, tan theta plus sec theta लिखूं या फिर sec theta plus tan theta लिखूं, एक ही बात है, कोई दिक्कत नहीं, लिख सकता हूँ प्लस आगे पीछे, इस तरीके से कभी भी दे दे तो आप डायरेक्ट क्या करेंगे, ये प्लस का साइन है, प्लस का साइन है तो यहाँ तो माइनस का साइन लगा देंगे और हम एज it is ऐसे रहने देंगे, यानी sec theta minus tan theta, और ये जो हमारा बराबर दे रखा है इससे हम पलट देंगे, यानी इसे वन अपॉन एक्स लिख देंगे। ऐसा मैंने क्यों किया ये भी समझाऊंगा, बिल्कुल परेशान ना हो, एक भी चीज़ आपको रटाने की कोशिश नहीं करूंगा, जो भी चीज़ होगी आपको कॉन्सेप्ट के आधार पर बताऊंगा, ऐसे नहीं कि ऐसे याद कर लो भाई, ठीक है। चलिए हमें जो निकालना है क्या निकालना है, टेन थीटा की वैल्यू निकालनी है। आप देखेंगे प्लस और माइनस अभी तो हमारा अगर ऐड करेंगे तो दोनों ही कैंसिल हो जाएंगे, लेकिन मुझे सेक कैंसिल करना, मुझे टेन की वैल्यू निकालनी है। तो आप देखें यहाँ कर दें माइनस, यहाँ साइन चेंज कर रहा हूँ, माइनस घटाने पर हमारे साइन चेंज हो जाते हैं, यानी ये माइनस हो जाएगा, ये मेरा प्लस हो जाएगा और ये मेरा माइनस। जो साइन प्लस का होगा वो माइनस का हो जाएगा, जो माइनस का वो प्लस का हो जाएगा, कब, घटाने पर। तो आप देखेंगे सेक प्लस का और सेक माइनस का कैंसिल हो जाएगा। यहाँ देखें टेन प्लस का, ये भी टेन प्लस का क्या हो जाएगा, टू टेन थीटा बराबर, यहाँ देखेंगे x minus one upon x. जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो x का मल्टीप्लाई x में करेंगे क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा माइनस वन अपॉन एक्स। लेकिन मुझे निकालनी है वैल्यू टेन थीटा की, भाई परेशान मत होना, घबराना मत, ठीक है। टेन थीटा की वैल्यू निकालनी, टू का डिवाइड लग जाएगा इधर, यानी कि x square minus one upon two x. तो अगर आप कभी भी एग्जाम के अंदर अगर इस चीज़ को भूल जाते हैं तो सच बता रहा हूँ ये भी कोई ज़्यादा लेंदी नहीं है, आसानी सॉल्व कर सकते हैं, बहुत जल्दी कर देंगे। क्या ध्यान रखना है, अगर ये प्लस का दे रखा है तो ये माइनस कर देंगे। अगर क्वेश्चन के अंदर जरूरी नहीं प्लस का हो, अगर यहाँ माइनस वाला दे रखा है तो यहाँ क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। माइनस का दे रखा है तो प्लस कर देंगे, प्लस का दे रखा है तो माइनस। पर आपको ध्यान रखना है ये हमारा टेन हमेशा माइनस में होता है, सेक माइनस में नहीं होगा। अब आप यहाँ से एक चीज़ देखना, मैंने ये वाली चीज यहाँ वन अपॉन एक्स क्यों कर दी, अपनी मर्जी से कर दी क्या? क्वेश्चन के अंदर sec theta plus tan theta बराबर एक्स दिया है, sec theta minus tan theta बराबर वन अपॉन एक्स अपनी मर्जी से कर दिया क्या मैंने? अपनी मर्जी से नहीं किया दादा, मैंने ये अपनी मर्जी से नहीं किया। ये देखना कैसे किया, तो ये तो आपका आंसर तो आ चुका है। तो देखना ये भी बता बता देता हूँ कैसे किया, लेकिन आपको याद रखना इस तरीके से प्लस का है माइनस का साइन लगाएंगे और पलट देंगे। अगर माइनस का होगा तो प्लस लगा देंगे, जो भी होगा उसे वन अपॉन करके लिख देंगे। ये चीज मैंने लिखी कैसे ये भी समझ लीजिए। तो आप देखिए एक फॉर्मूला मैंने आपको पहली क्लास में दिखाया बताया था, sec square theta minus tan square theta. भाई साहब बहुत डिटेल में पढ़ा रहा हूँ आपके लिए, इससे ज़्यादा डिटेल में कोई पढ़ाएगा नहीं, सिर्फ आपको आप कहीं और से भी देखना तो ghatna chakra math के ही जो क्वेश्चन है बस उन्हें सॉल्व करा, अलग से नहीं, लेकिन आपको अलग से करा रहा हूं मैं। तो आप देखिए sec square theta minus tan square theta बराबर वन होता है। इससे हम ये हमारा फॉर्मूला है भाई, ठीक है। अभी मैं थोड़ी देर पहले बताया था, पहली क्लास में पढ़ाया था। आप देखेंगे हमारा फॉर्मूला कौन सा बना, A square minus B square, A square minus B square. उसका फॉर्मूला क्या होता है, A plus B A minus B, यानी हम इसे लिख सकते हैं sec theta plus tan theta और sec theta minus tan theta बराबर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। आप देखेंगे sec theta plus tan theta की वैल्यू मुझे पता है कितनी, एक्स, इसकी जगह एक्स लिख देंगे, एक्स इंटू आप देखेंगे sec theta minus tan theta बराबर क्या हो जाएगा, वन। तो बताना अगर मैं यहाँ से आपसे पूछूं sec theta minus tan theta बराबर क्या होगा, तो आप देखिए एक्स से हम डिवाइड लगा देंगे यानी कि वन अपॉन एक्स। तो देखो ये चीज़ मैंने डायरेक्ट लिखी थी अभी, ये चीज़ मैंने आपको डायरेक्ट लिखी थी, तो ये क्यों लिखी थी, ये यहाँ से आपके निकल के आई है भाई, ठीक है। तो आप इस चीज़ को याद रखने की जरूरत नहीं, लेकिन अगर आपने समझ लिया तो बहुत अच्छी बात है, आपको समझ आना बहुत ज़रूरी है। देखो ट्रिक भी हमें तभी याद रहती है जब हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो, अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो ट्रिक भी याद नहीं रहती है, ठीक है, इसे याद रखेंगे बिल्कुल। चलिए अब मैं आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन और बताऊंगा अभी इसी के आधार पर कैसे बनेगा, देखना ध्यान से देखना भाई, ध्यान से देखना। अगर मैं आपसे कह दूं, जैसे मैं आपसे कह दूं, यहाँ पर एक चीज़ और समझना, देखो ज़रूरी तो नहीं है, जैसे यहाँ से मेरा एक क्वेश्चन इसी के आधार पर ले लीजिए। अब जैसे मैं ले लूँ कि Sec theta plus tan theta बराबर मैंने ले लिया four, sec theta plus tan theta बराबर फोर, इसी के आधार पर क्वेश्चन ले रहा हूँ अभी। Sec theta plus tan theta बराबर फोर ले लिया मैंने। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि बताना साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी, साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी। तो आप उस पर ना आए, या तो आप उस तरीके से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, या फिर आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे तो आप देखेंगे, डायरेक्ट क्या करेंगे, ए की जगह भाई sec theta plus tan theta a है तो क्या करते हैं a square minus one, a square plus one two a, a की जगह कितना फोर है, यानी एक कितना हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस वन, यानी कि चार का स्क्वायर सोलह और एक कितना हो जाएगा सत्रह, ये हमारा सत्रह निकलेगा, ये हमारा क्या थीटा है। ये ए स्क्वायर माइनस वन यानी कि चार चौके सोलह, सोलह में से एक जाएगा पंद्रह, और ये हमारा टू है यानी कि चार दूनी आठ। मुझे पूछा साइन थीटा, साइन थीटा बराबर होता है लंब बट्टे कर्ण, लंब हमारा कितना पंद्रह और कर्ण हमारा कितना सत्रह, यानी कि प्यारे आपका आंसर आ जाएगा पंद्रह बट्टे सत्रह। भाई साहब ये क्वेश्चन बता रहा हूँ, कई बार इस तरीके से एग्जाम के अंदर पूछा गया है, लेकिन हम दिमाग लगाते रहता है रहते हैं, सच बता रहा हूँ हमारा आंसर ये निकल के नहीं आता। अगर अब आपने पढ़ लिया तो आप एग्जाम के अंदर आप इस क्वेश्चन को गलत करके आपको नहीं आना है किसी भी हालात में, समझ रहे हैं। देखो अभी तक मैंने दो क्वेश्चन कराए इससे, लेकिन आपको कई क्वेश्चन मैंने कंप्लीट करा दिए, समझ आएगा। अब यहाँ से और क्वेश्चन क्या बन सकता है ये भी देख लीजिए भाई, और क्वेश्चन क्या बन सकता है। जैसे आपसे पूछा जाए कि cosec theta plus tan theta बराबर अगर ए दे दिया, cosec theta plus tan theta बराबर अगर ए दे दिया क्वेश्चन के अंदर, तो यहाँ जो आपका पैटर्न जो बनता है वो आपका ये तो ए स्क्वायर प्लस वन रहेगा ही रहेगा, ये हमारा हो जाता है टू ए और ये हो जाता है हमारा ए स्क्वायर माइनस वन, ये हमारे चेंज हो जाते हैं, ये ए स्क्वायर माइनस वन यहाँ जाता है और ये टू ए इधर हो जाता है। कब, जब कोसेक और कॉट की बात करें तो आप देखें टू ए यहाँ हो जाएगा और ए स्क्वायर माइनस वन। जैसे आपसे क्वेश्चन पूछा जाए cosec theta plus cot theta बराबर मान लीजिए थ्री दे दिया, हमसे पूछा कि बताना कॉस थीटा की वैल्यू क्या होगी, तो आप क्या करेंगे डायरेक्ट थ्री यहाँ पुट कर देंगे, थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन और एक वन कितना टेन हो जाएगा, थ्री का square sorry three into two six हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन माइनस वन यानी एट। हमसे पूछा कॉस थीटा, कॉस थीटा क्या होता है भाई साहब, आधार बट्टे कर्ण, आधार बट्टे कर्ण, बेस अपॉन हाइपोटेनस, ये हमारा थीटा है, बेस आप देखें कितना एट है, बेस आपका कितना एट है, हाइपोटेनस कितना आपका भाई टेन है, यानी एट अपॉन टेन, यानी कि दो चौके आठ, दो पंजे दस, यानी कि फोर अपॉन फाइव आपका क्या हो जाएगा आंसर। बताइए क्या क्वेश्चन के अंदर कुछ है, कुछ भी नहीं, सारे डाउट क्लियर हो जाने चाहिए, ठीक है। ये आपकी ट्रिक, और जो कॉन्सेप्ट था वो क्या कर देंगे, जिस तरीके से वहां पलट रहे थे इसी तरीके से यहाँ भी पलट देंगे, यानी कि cosec theta minus cot theta बराबर वन अपॉन ए, ये आपके इससे कर सकते हैं कॉन्सेप्ट से, ठीक है। दो क्वेश्चन कंप्लीट करा है, बहुत ज़्यादा टाइम ले लिया, पर परेशान ना हो, सच बता रहा हूँ यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनता है, इस वजह से मैंने आपका भाई टाइम लिया है, तो आप ये ना समझे कि टाइम हमारा वेस्ट जाएगा, बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं जाएगा, ठीक है।
और यहाँ से अगर क्वेश्चन आता है तो गलत ना करें भाई किसी भी हालत में, ठीक है। जिस तरीके से भी क्वेश्चन बन सकता है मैं हर तरीके से आपको क्वेश्चन बता दिया। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 23, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। यदि tan A minus tan B बराबर एक्स दिया, यदि tan A minus tan B, tan A sorry tan A minus tan B बराबर क्या दिया, एक्स दिया है। तो क्वेश्चन के अंदर में पूछा क्या है, अच्छा, तथा cot B minus cot A, cot B minus cot A बराबर क्या दिया, बाई दिया है, शायद बाई दिया। हमसे पूछा है कॉट ए माइनस बी का मान ज्ञात करें, कॉट ए माइनस बी क्या होगा ये। तो आप देखिए ये भी फॉर्मूला होता है, शायद मैंने पिछली क्लास में तो शायद नहीं लिखाया था, लेकिन अब लिखा देता हूँ। और एक, एक, एक बात और आपको बता दूँ, मैंने आपसे पिछली क्लास में बोला था अगर आपको फॉर्मूले याद हैं तो अच्छी बात है, अगर आपको याद नहीं है तो या तो आप किसी बुक से याद कर लें, अगर आपके पास कोई बुक नहीं है तो आप क्या करें, telegram channel पर जाएं और वहां से Trigonometry फॉर्मूले डाउनलोड कर लें, जो कि मैंने हाथ से लिख कर वहाँ डाल दिया, तो पीडीएफ आप वहाँ से डाउनलोड कर लें। telegram channel क्या है, जो हमारा यूट्यूब चैनल है उसी नाम से telegram channel है, Rahul odda mathematics classes, ठीक है। चलिए, या फिर मैंने telegram channel का यहाँ से डिस्क्रिप्शन लिंक भी दे रखा है, तो वहाँ से भी आप telegram channel पर पहुँच सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए यहाँ आते हैं, तो देखना कॉट ए माइनस बी चाहिए मुझे, कॉट ए माइनस बी, इसका जो फॉर्मूला होता है हमारा होता है, ये फॉर्मूला होता है, यहीं लिख दूँ कोई दिक्कत नहीं, ये फॉर्मूला होता है cot B, cot sorry cot A into cot B plus one, यहाँ हमारा माइनस है तो ऊपर होता है plus, upon cot B minus cot A. अगर यहाँ मेरा प्लस वाला फॉर्मूला होता, अगर यहाँ प्लस होता तो यहाँ मेरा माइनस हो जाता, यहाँ प्लस हो जाता, बस साइन चेंज होते फॉर्मूला इसी तरीके से रहता, ठीक है। यानी कि मुझे अगर कॉट ए कॉट बी की वैल्यू पता हो और cot B minus cot A की वैल्यू पता हो तो इसकी हम वैल्यू आराम से निकाल सकते हैं, बिल्कुल। तो आप देखेंगे कॉट ए कॉट बी की वैल्यू तो मुझे नहीं पता, लेकिन cot B minus cot A की तो वैल्यू पता है, यानी कि इसके नीचे वाले की वैल्यू मुझे मालूम है कितनी बी है, नीचे वाले की वैल्यू कितनी बी है इसकी, लेकिन ऊपर वाले की नहीं पता। इसकी वैल्यू कहाँ से निकालूं, तो आप देखेंगे इसकी वैल्यू आपकी यहाँ से निकल सकती है, यहाँ से, यहाँ से तो निकलेगी नहीं क्योंकि cot B minus cot A है, यहाँ से निकल आई कैसे, तो आप देखेंगे one up sorry tan A को क्या लिख सकते हैं, टेन ए को लिख सकते हैं one upon cot A, tan A को लिख सकते हैं वन अपॉन कॉट ए, इसी तरीके से टेन बी को लिख सकते हैं वन अपॉन कॉट बी, और बराबर कितना हमारा एक्स है, बराबर कितना भाई एक्स है। आप क्या करेंगे, इसका जब एलसीएम लेंगे तो हमारा हो जाएगा cot A into cot B, LCM आ जाएगा, ठीक है, cot A into cot B, cot A into cot B, LCM आ गया। यहाँ देखेंगे कॉट ए से कॉट ए कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा कॉट बी बचेगा, cot B minus cot B से कॉट बी कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा कॉट ए, यानी कॉट ए, और बराबर क्या हो जाएगा एक्स। आप देख रहे हैं मुझे cot A into cot B चाहिए, यानी ये वाली चीज़ चाहिए, इसकी वैल्यू मुझे पता है क्या है, cot B minus cot A क्या एक्स है, तो यहाँ क्या लिख दूंगा, सॉरी बाई, यहाँ क्या लिख दूंगा बाई, बराबर इसका इधर क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा भाई इन दोनों का आपस में, यानी x इंटू ब्रैकेट के अंदर, या फिर ऐसे लिख दो cot A into cot B, इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं हम। आप देखेंगे cot A into cot B बराबर इस x का y की तरफ डिवाइड लग जाएगा बाई अपॉन एक्स, यानी इसकी हमने वैल्यू निकाल ली बाई अपॉन एक्स, यानी इसकी जगह क्या लिख देंगे हम बाई अपॉन एक्स और हमारा क्या है प्लस वन। आप इसे सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो आप देखेंगे जब आप इसे सॉल्व करेंगे, यहीं कर देता हूँ कोई दिक्कत नहीं, इस x का वन में मल्टीप्लाई करेंगे, x का वन में मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा x हो जाएगा बाई प्लस, इसका मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा x हो जाएगा अपॉन, नीचे का x है और फिर नीचे क्या बाई, इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा। आप देखेंगे x plus Y, भाई बाई प्लस एक्स को एक्स प्लस वाई लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, अपॉन इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा एक्स वाई, ये आपका आंसर हो जाएगा। ये था भाई आंसर, ठीक है, कुछ नहीं था, बस हमारा कैलकुलेशन करनी थी इसकी, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए आप ट्वेंटी फोर, आ रहा समझ भाई? और देखो मैंने आपसे बार बार बोलता हूँ भाई, कमेंट करके मैं जो भी क्वेश्चन देता हूँ उनका आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताया करो, ठीक है। आप लोग कमेंट करके बताते नहीं हो या फिर आपसे सॉल्व नहीं होता, इसका मतलब अगर सॉल्व नहीं होता तब भी आप बताइए कि हमारी समझ नहीं आया, जो भी आपने क्वेश्चन बताया हमें ज़रूर समझाने की कोशिश करें, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगा, ठीक है भाई। चलिए अगला क्वेश्चन देखें ट्वेंटी फोर, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन। यदि nine cos A plus twelve sine A, nine cos A plus twelve sine A बराबर दे रखा है फिफ्टीन। क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा है, क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा है कॉट ए का मान ज्ञात करें। क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा है कॉट ए का मान। यार सच बता रहा हूँ, इतना क्वेश्चन आसान है, बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है। देखना कैसे, क्वेश्चन को याद रखना है, पैटर्न याद रखना है। अगर आपको साइन और कॉस का युग्म मिलता है या फिर बोले पेयर, साइन और कॉस का पेयर मिले और वो प्लस के साथ होना चाहिए, माइनस नहीं। साइन और कॉस का पेयर हो, किसके साथ हो, प्लस के साथ। देख रहे हैं साइन है और कॉस है और ये दोनों प्लस में है, बराबर में नंबर कुछ भी हो कोई दिक्कत नहीं। हम इस कंडीशन में टेन ए की डायरेक्ट वैल्यू निकाल सकते हैं, टेन ए की डायरेक्ट वैल्यू निकाल सकते हैं। कैसे, तो बताना टेन ए बराबर क्या होता है। आप देखेंगे sine A upon cos A होता है, बिल्कुल सही बात है, sine A upon cos A होता है भाई। टेन ए की वैल्यू क्या होती है, sine A upon cos A. तो आपको देखना है यहाँ साइन ए के साथ हमारे नंबर क्या दिया है, साइन ए के साथ नंबर क्या दिया उसे लिख देंगे, यानी कि ट्वेल्व है, अपॉन कॉस ए के साथ नंबर क्या दिया आप देखें नाइन देखेंगे, यानी कि तीन चौके बारह, तीन तीनों कैंसिल हो सकते हैं, कैंसिल कर दीजिए, अगर कैंसिल नहीं होता तो ऐसे छोड़ देते। आप देखेंगे टेन ए की वैल्यू मिली फोर अपॉन थ्री, बस टेन ए की वैल्यू पता पड़ेगी, कोई दिक्कत नहीं। अब तो हम कुछ भी निकाल सकते हैं, कुछ भी पूछ लें। तो आप देखेंगे आप देखेंगे ये मैंने एंगल ए मान लिया, क्या मान लिया मैंने, ए मान लिया। अगर एंगल ए है तो आपका लंब ये हो जाएगा और ये हमारा आधार हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा। तो देखना टेन ए, टेन ए बराबर होता है लंब बट्टे आधार, क्या होता है, लंब बट्टे आधार, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी ये हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा हमारा थ्री। अगर ये थ्री और फोर है तो ये क्या हो जाएगा फाइव। मैंने आपको ट्रिपल से बताई थी पाइथागोरस ट्रिपलेट पहली क्लास में कि थ्री कॉमा फोर कॉमा फाइव, और भी नंबर थे तो आप देख रहे हैं थ्री और फोर पता है, यानी कर्ण निकालना, कर्ण कितना हो जाएगा पाँच होगा। ये आके समझ में, ये हमारा पाँच हमारा ये होगा कर्ण। हमें क्वेश्चन के अंदर जो भी पूछे आसानी से निकाल सकते हैं। क्वेश्चन के अंदर मुझे पूछा कॉट ए क्या होगा, तो आप देखिए कॉट ए हमारा क्या होता है, कॉट ए होता है हमारा आधार बट्टे लंब, टेन ए होता है लंब बट्टे आधार, कॉट ए होता है आधार बट्टे लंब। आधार कितना थ्री है, आधार कितना थ्री है, लंब कितना फोर है, लंब फोर है। सच बता रहा हूँ भाई, इतनी आसानी से आपको कोई नहीं पढ़ाएगा। हर छोटी सी छोटी चीज़ को आपको बता के चल रहा हूँ, हर छोटी सी छोटी चीज़। देखो भाई कॉट ए क्या होता है, आधार बट्टे लंब होता है, टेन ए क्या होता है, लंब बट्टे आधार, सर हर चीज़ को बता के चल रहा हूँ। आपका आंसर कितना होगा, थ्री अपॉन फोर। समझ गए, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बताइए कितने सेकंड का, कितने सेकंड का क्वेश्चन है, मात्र टेन सेकंड का। कब, जब आपको ये चीज़ें पता हो। देखो मैं समझाने में थोड़ा टाइम लेता हूँ, इसका मतलब ये नहीं बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, ठीक है। चलिए, यानी कि थ्री अपॉन फोर हमारा फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। अब हम देखेंगे अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन और क्या दिया है अगला क्वेश्चन देखना। अगला क्वेश्चन हमें दिया है, अगला क्वेश्चन हमें दिया है one plus cot theta minus cosec theta, one plus cot theta, one plus cot theta minus cosec theta bracket, और अगले ब्रैकेट में दिया है हमें one plus tan theta plus sec theta, one plus tan theta plus sec theta, इसका मान निकालना है। आंसर देख रहे हैं root two four, sorry option root two four one upon two और टू। जब भी आपको इस तरीके से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है, आपको इसे सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है कि कॉट को तोड़ लें कॉस अपॉन साइन में, कोसेक को वन अपॉन साइन, टेन को sine upon cos, sec one upon cos, नहीं, इस तरीके से बिल्कुल नहीं। आप क्या करें, थीटा की वैल्यू चाहे जो मर्जी आप रख सकते हैं, थीटा की वैल्यू चाहे जो मर्जी, जो आपका दिल करे, बस आपको इतना ध्यान रखना है कि थीटा की वैल्यू हम ऐसी कोई नहीं लेंगे जिससे मेरा आंसर इन्फानाइट आ जाए, जिससे मेरा आंसर इन्फानाइट। जो भी बोलना ध्यान से सुने, थीटा की वैल्यू हम यहाँ कुछ भी रख दें, बस इतना ध्यान रखना है कि मेरा आंसर इन्फानाइट नहीं होने चाहिए, यानी जब हम यहाँ वैल्यू पुट करें तो कोई भी इन्फानाइट ना हो, बस। तो आप ध्यान रखें कि जीरो और 90 छोड़ दे बस, यानी आप देखेंगे 0 और 90 पर ही मेरा जो इन्फानाइट बनता है। जैसे आप देखेंगे टेन नाइन्टी मेरा क्या होता है, इन्फानाइट होता है, कॉट जीरो क्या होता है, इन्फानाइट होता है। ऐसे और भी हैं, जहां हमारा जीरो और नाइन्टी इनफाइनाइट बनता है, यानी कि हमारे एंगल बचे कौन से, तीस बचा, पैंतालीस बचा और साठ बचा। आपका जो दिल करे तीस, पैंतालीस, साठ कुछ भी रख दीजिए, आपका हंड्रेड एंड वन परसेंट आंसर आ जाएगा। इस कॉट कोसेक को तोड़ने की ज़रूरत नहीं है। क्या करेंगे, वन प्लस, जैसे मैंने फोर्टी फाइव ले लिया, आप कुछ और लेके देखना, उससे देखना आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, फिर भी ऐसे बेवकूफ़ बना रहा हूँ मैं आपके लिए। तो आप थीटा बराबर क्या ले लें, फोर्टी फाइव। तो आप देखेंगे कॉट फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होगी, वन होगी, माइनस कोसेक 45 की वैल्यू क्या होगी, आप देखेंगे कोसेक 45 की वैल्यू होती है रूट टू, ठीक है, ब्रैकेट बंद कर देंगे। अगला ब्रैकेट आएगा वन प्लस टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, प्लस सेक 45 की वैल्यू क्या होती है, इसकी भी रूट टू होती है। बस आप इसे सॉल्व कर लीजिए, वन और वन कितना हो जाएगा, टू माइनस रूट टू। अगले ब्रैकेट में देखेंगे वन प्लस वन यानी कि टू प्लस रूट टू। आप देखेंगे ये हमारा फॉर्मूला बनेगा ए प्लस बी और A minus B, A plus B A minus B, यानी हमारा फॉर्मूला क्या होता है, A plus B A minus B क्या होता है, एलजेब्रा के अंदर आपने पढ़ा होगा क्या होता है, A square minus B square, यानी ए हमने मान लिया टू और बी हमने मान लिया minus root two, sorry root two. तो ए का स्क्वायर यानी कि टू का स्क्वायर कितना जाएगा, फोर हो जाएगा, या लिख देता हूँ टू का स्क्वायर माइनस रूट टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, माइनस रूट टू का स्क्वायर क्या होगा, टू होगा, और फोर में से टू माइनस करेंगे यानी कि आंसर हमारा कितना आ जाएगा, टू। ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप तीस रख के देखना, साठ रख के देखना, आंसर आपका फिर भी आएगा, ठीक है। चलिए कौन सा होगा, डी ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे ट्वेंटी सिक्स, आ रहा भाई समझ में। क्वेश्चन नंबर देखेंगे हम ट्वेंटी सिक्स, क्या दिया भाई क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, देखना भाई। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स दिया sine A minus sine B, sine A minus sine B, हाँ लिख लेते हैं भाई, sine A minus sine B upon cos A plus cos B plus cos A minus cos B upon sine A plus sine B किसके बराबर है। तो देखो अभी भी जो मैंने आपको क्वेश्चन कराया ना, इससे भी आप उसी तरीके से कर सकते हैं। ए और बी की वैल्यू कुछ भी ले लो जो आपका मन करे, लेकिन यहाँ करना क्या होगा, हमें ऑप्शन में भी वैल्यू पुट करनी होगी। जैसे मान लीजिए इसे सॉल्व करने के बाद ए और बी की वैल्यू, जैसे मान लीजिए ए मैंने ले लिया पैंतालीस, ठीक है, और बी मैंने ले लिया तीस, ठीक है। इसे सॉल्व करने के बाद मान लीजिए मेरा टू आंसर आ गया, मान लीजिए क्या आएगा मुझे नहीं पता, लेकिन मान लीजिए ए ए बराबर पैंतालीस, बी बराबर तीस रखिए, मेरा आंसर टू आ गया। अब देखेंगे ऑप्शन में तो टू इस तरीके से है नहीं, तो आप ऑप्शन देख रहे हैं साइन ए कॉस बी, तो आपको ए और बी यहाँ भी रखना पड़ेगा वैल्यू, जिस ऑप्शन से आपका टू आ जाए वही आपका आंसर हो जाएगा। जब आपका दिमाग काम ना करे, बिल्कुल ही हैंग हो जाए, तो आप ए की और बी की वैल्यू यानी कि थीटा की वैल्यू कुछ भी ले लीजिए और आप फिर ऑप्शन में भी रख के देख लें, जहाँ से हमारा ऑप्शन दोनों मिल जाए वही हमारा आंसर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर देखना थोड़ा सा लेंदी हो जाता है, थोड़ा सा यहाँ पर लेंदी हो जाता है। हम क्या करेंगे यहाँ पर ऐसे सॉल्व करेंगे बिना ए और बी की वैल्यू वाले, ठीक है।
तो हम क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम लेंगे तो इसका मल्टीप्लाई इधर हो जाएगा और इसका मल्टीप्लाई इधर हो जाएगा और इन दोनों का आपस में हो जाएगा। एलसीएम ऐसे लेते हैं भाई, इसका और इसका मल्टीप्लाई, तो आप देखेंगे sine A minus sine B और आगे हो जाएगा sine A plus sine B, इन दोनों का मल्टीप्लाई प्लस इन दोनों का multiply cos A minus cos B, अगले ब्रैकेट में आएगा आपका cos A plus cos B. आप देखेंगे नीचे जो आएगा हमारा क्या आएगा, कॉस ए, इन दोनों का आपस में multiply cos A plus cos B, अगले ब्रैकेट में आएगा sine A plus sine B. आप देखिए यहाँ भी हमारा फॉर्मूला बनेगा ए प्लस बी और A minus B, A plus B A minus B, यानी फॉर्मूला हो जाएगा A square minus B square, यानी कि sine square A minus sine square B plus इसी तरीके से यहाँ देखेंगे cos square A minus cos square B, यहाँ भी फॉर्मूला बन जाएगा भाई cos A minus sorry A minus B और ए प्लस बी, यानी A square minus B square, cos square A minus cos square B, जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले फॉर्मूला मिटाया था वही वाला फॉर्मूला यहाँ भी बनना है। तो आप देखेंगे नीचे बनेगा cos A plus cos B, यहाँ तो हमें कुछ कर ही नहीं सकते भाई क्योंकि दोनों जगह हमारा क्या है यहाँ पर प्लस है और अलग अलग भी हैं दोनों ये। आप यहाँ से देखेंगे sine square A plus cos square A, मैंने फॉर्मूला लिखाया था sine square A plus cos square A किसके बराबर होता है भाई, वन के बराबर होता है, यहीं लिख देता हूँ sine square A plus cos square A किसके बराबर होता है, वन के बराबर होता है, पहली क्लास में लिखाया था। आप देखेंगे हमारे यहाँ बनना है साइन स्क्वायर बी और कॉस स्क्वायर बी, लेकिन यहाँ माइनस है, तो अगर यहाँ मैं माइनस कॉमन ले लूँ, माइनस अगर कॉमन ले लूँ तो अंदर हमारा क्या हो जाएगा sine square B plus cos square B, ठीक है, और नीचे हमारा ये हो जाएगा। तो आप यहाँ देखेंगे sine square B plus cos square B ये भी किसके बराबर हो जाएगा, वन के बराबर हो जाएगा, और वन माइनस वन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। आप देखेंगे ऊपर मेरा क्या बन जाएगा जीरो बाई इसकी वैल्यू हमारे पूरे क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, यानी कि वन माइनस वन क्या हो जाएगा जीरो। नीचे हमारा ये है, ये cos A plus cos B, cos A plus cos B हमारा है, ये लिख नहीं रहा हूँ तो बताना ये मेरा जीरो हो जाएगा। अब किसी भी नंबर का मैं जीरो में डिवाइड करूँ आंसर क्या आएगा, आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा, आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा, क्योंकि ऊपर जीरो बन गया। अब मैं नीचे किसी भी नंबर से डिवाइड करूँ आंसर मेरा क्या आएगा, जीरो, ठीक है। कौन सा हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, यानी कि शून्य, है ना, क्या हो जाएगा शून्य। अगला क्वेश्चन देखना, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन, अगला तो हमारा बहुत ही ज़्यादा आसान है। अगला क्वेश्चन देखेंगे आप, अगला क्वेश्चन दिया है x बराबर जीरो, यदि x बराबर जीरो तो cos x plus x square upon twenty, यदि x बराबर जीरो है तो इसने क्या पूछा है, cos x plus x square upon twenty, cos x plus x square upon twenty, यही है भाई cos x plus x square twenty. तो x से क्या लिख देंगे जीरो, तो आप देखेंगे cos Cos zero plus zero का स्क्वायर एक से zero upon twenty two. Cos zero की वैल्यू क्या होती है, आप देखिए कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है, प्लस इस ट्वेंटी टू का जीरो में डिवाइड करें क्या आएगा, जीरो आएगा, यानी आंसर क्या आएगा वन। भाई वन प्लस वन क्या होता है वन, सॉरी वन प्लस जीरो क्या होगा वन होगा, यानी आप देखेंगे सी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर देखेंगे ट्वेंटी एट, बहुत सिंपल से क्वेश्चन है। ट्वेंटी एट क्वेश्चन दिया मुझे कि टेन थीटा बराबर four upon three, tan theta बराबर फोर अपॉन थ्री मुझे पूछा है क्वेश्चन के अंदर, तो sine theta plus cos theta का मान कितना। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या पूछा, sine theta plus sine theta plus cos theta, बहुत सिंपल है। क्या करेंगे भाई, टेन थीटा की वैल्यू है, हम तुरंत ही हम क्या करेंगे, राइट एंगल ट्रायंगल बनाएंगे, समकोण त्रिभुज बनाएंगे। ये हमारा 90 डिग्री है, ये हमारा क्या हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा। इससे मैंने थीटा मान लिया, अगर इसे थीटा माना तो ये मेरा क्या हो जाएगा, लंब हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, आधार हो जाएगा। टेन थीटा बराबर होता है लंब बट्टे आधार, लंब बट्टे आधार, यानी चार लंब और नीचे आधार कितना थ्री, यानी हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा थ्री, तो ये कितना होगा फाइव। कैसे निकाला फाइव, क्योंकि मैंने पहले क्लास में आपको ट्रिपलेट बताई थी थ्री कॉमा फोर कॉमा फाइव, और सबसे बड़ा जो नंबर होता है हमारा क्या होता है, कर्ण होता है। तो अगर आपने पहली क्लास नहीं देखी है तो दोबारा कर रहा हूँ, पहली क्लास देखें और यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए मुझे पूछा sine theta plus cos theta, अब निकाल सकता, कोई दिक्कत नहीं। साइन थीटा होता है लंब बट्टे कर्ण, लंब बट्टे कर्ण, लंब ये रहा और कर्ण ये, यानी कि four upon five, four upon five plus cos theta क्या होता है, आप देखिए कॉस थीटा होता है आधार बट्टे कर्ण, आधार बट्टे कर्ण, बेस अपॉन हाइपोटेनस, आधार कितना थ्री, कर्ण कितना फाइव, यानी कि three upon five, three upon five. आप देखिए यहाँ भी पाँच, यहाँ भी पाँच, यानी कि डायरेक्ट ऊपर हम ऐड कर सकते हैं। फोर और थ्री हो जाएगा सेवन और नीचे कितना हो जाएगा फाइव। आंसर आपका आएगा आपका सेवन अपॉन फाइव, आंसर आएगा सेवन अपॉन फाइव, यानी कि सी ऑप्शन हो जाएगा। बताइए क्वेश्चन के अंदर कुछ है, कुछ भी नहीं, बच्चों वाले क्वेश्चन है भाई, ये बच्चों वाले क्वेश्चन हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखेंगे। थोड़े से <laughs> बुढ़े वाले क्वेश्चन भी आने चाहिए। आप देखें यही बच्चा वाला क्वेश्चन है, four sine theta minus three cos theta, four sine theta minus three cos theta बराबर हमें दिया है जीरो। क्वेश्चन के अंदर पूछा है sec theta into cosec theta, हमें पूछा है sec theta into cosec theta, कुछ नहीं इसके अंदर भी। आप देखेंगे फोर साइन थीटा, ये माइनस है बराबर जीरो, इसे इधर ले जाएंगे, माइनस का प्लस बन जाएगा थ्री कॉस थीटा, ठीक है भाई। अब हम क्या करेंगे, इस कॉस का डिवाइड लगा देंगे साइन की तरफ, sine theta upon cos theta, समझ रहे हैं भाई। इस कॉस का साइन की तरफ डिवाइड लगा दिया, बराबर कितना बचा थ्री, और ये जो फोर था इस फोर का डिवाइड लगा देंगे थ्री में, यानी आप यहाँ से मिलेगा आपको टेन थीटा बराबर three upon four, tan theta बराबर थ्री अपॉन फोर। अगर मुझे ये चीज़ मिल चुकी है तो तुरंत ही मैं क्या लगा दूंगा, बना दूंगा राइट एंगल ट्रायंगल, समकोण त्रिभुज। साइन कॉस टेन किसी की वैल्यू मालूम पड़ जाए आपको, तुरंत ही आपको क्या कर देना है, राइट एंगल ट्रायंगल यानी कि समकोण त्रिभुज। आ, आप देखेंगे ये मैंने थीटा मान लिया, अगर ये थीटा माना तो लंब हो जाएगा, या आधार हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा। टेन थीटा बराबर तीन बट्टे चार यानी कि लंब बट्टे आधार, लंब आपका थ्री हो जाएगा, आधार आपका फोर हो जाएगा, कर्ण आपका फाइव निकल आएगा, ठीक है। बताने की जरूरत नहीं कैसे निकल रहा, समझ रहे होंगे। चलिए मुझे पूछा sec theta into cosec theta, तो आप देखेंगे सेक थीटा क्या होता है, सेक सेक है ना, हाँ सेक थीटा क्या होता है, सेक थीटा होता है कर्ण बट्टे आधार, कर्ण आपका फाइव है, आधार आपका फोर है, इंटू कोसेक थीटा होता है कर्ण बट्टे लंब, कोसेक थीटा होता है कर्ण बट्टे लंब, कर्ण आप देखेंगे फाइव है, लंब आपका थ्री है, आप देखेंगे पाँच गुणा पाँच में करेंगे पच्चीस हो जाएगा, चार गुणा तीन में करेंगे बारह हो जाएगा, पच्चीस बट्टे बारह। अगर मेरी कैलकुलेशन सही है तो बिल्कुल सही होगा, बिल्कुल सही है। सेकेंड ऑप्शन बताइए क्या है, था बच्चों वाला, बिल्कुल बच्चों वाला था भाई। चलिए, अगर आपको यही नहीं पता कि साइन थीटा बराबर लंब बट्टे कर्ण होता है, टेन थीटा बराबर लंब बट्टे आधार होता है, अगर यही नहीं पता तो भाई Trigonometry बिल्कुल भी समझ नहीं आएगी। आप सबसे पहले फॉर्मूले याद करें, कल भी बोला था क्लास में, आज भी कह रहा हूँ, फॉर्मूले आप याद करें। कहाँ से याद कर सकते हैं, telegram channel पर जाएं, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, या आपके पास कोई भी बुक है तो उस बुक से भी आप पढ़ सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, थर्टी, टेन अल्फा बराबर root fifteen plus four, tan, हाँ टेन अल्फा बराबर टेन अल्फा बराबर दिया root fifteen plus four, root fifteen plus four. हमें पूछा है tan alpha minus cot alpha का मान, हमें पूछा है tan alpha minus cot alpha. Simple है, क्या है इसमें, कुछ भी नहीं है भाई। टेन अल्फा की वैल्यू कितनी, root fifteen upon four, root fifteen sorry root fifteen plus four minus sorry cot है भाई, कॉट है ना ये, हम्म कॉट है, कॉट अल्फा, कॉट अल्फा क्यों निकालनी, इसे भी निकालने कोई दिक्कत नहीं भाई। ये टेन अल्फा है तो बताना कॉट अल्फा क्या होता है, कॉट अल्फा होता है वन अपॉन टेन अल्फा। भाई कॉट अल्फा की वैल्यू चाहिए ना, कॉट अल्फा क्या होता है one upon tan alpha, tan alpha की वैल्यू मेरे पास है रूट फिफ्टीन प्लस फोर ये है, लेकिन आप इसे नीचे से ख़त्म कर दे। ख़त्म कैसे करेंगे, अगर आपने जो सिंप्लीफिकेशन अगर पढ़ा है वहीं बताया था शायद, या फिर इंडिसेस एंड सर्ट्स वाले घातांक एवं कड़ी मैंने आपको बताया था, ये नंबर मुझे नीचे से यानी कि स्क्वायर रूट है ये, ये मुझे अगर आपको ख़त्म करना है ये, तो क्या करूँगा, यहाँ साइन देखूंगा, जो भी साइन होगा उसका साइन अपोजिट कर देता हूँ और सेम नंबर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दूँ। यहाँ साइन किसका प्लस का, यहाँ कर दूंगा माइनस, और ये जो नंबर नीचे दिए इन्हीं नंबरों से ऊपर मल्टीप्लाई करूँ और नीचे करूँगा, यानी कि root fifteen minus four upon root fifteen plus four, और आप देखेंगे रूट फिफ्टीन माइनस फोर। समझ गए मैंने क्या बताया, अगर यहाँ प्लस होगा तो माइनस से ऊपर गुणा और माइनस से नीचे, अगर यहाँ माइनस होता तो प्लस से ऊपर प्लस से नीचे। आप देखेंगे ऊपर हमारा हो गया रूट फिफ्टीन माइनस फोर, और नीचे देखेंगे ए प्लस बी और A minus B, A plus B और ए माइनस बी। यहाँ पर एक चीज़ देखना, थोड़ी सी गलती यहाँ पर ये कर दी मैंने। जैसे आप देख रहे हैं रूट फिफ्टीन का जब स्क्वायर रूट निकालेंगे तो आप देखेंगे थ्री पॉइंट कुछ आएगा, थ्री पॉइंट कुछ आएगा, और ये मेरा फोर है, यानी ये नंबर मेरा बड़ा है, ये नंबर छोटा है, तो बड़े नंबर को हम पहले लिखेंगे, छोटे नंबर को बाद में, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बड़े नंबर को पहले, छोटे नंबर को बाद में। हालांकि आपका आंसर तो अभी भी आ जाए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप बड़े नंबर को पहले लिख लेंगे तो ज़्यादा ठीक रहेगा। यानी कि इसे हम लिख सकता हूँ फोर प्लस रूट फिफ्टीन, कोई दिक्कत नहीं भाई, इस चीज़ को लिख सकता हूँ मैं इस तरीके से फोर प्लस रूट फिफ्टीन, तो ये हो जाएगा हमारा four minus root fifteen, four minus root फिफ्टीन लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं भाई। भाई इस चीज़ को इस तरीके से नहीं लिख सकता, प्लस है यार, थ्री प्लस टू लिखूँ या टू प्लस थ्री लिखूँ, आंसर तो फाइव ही आएगा। तो इसी तरीके से है भाई। चलिए आप देखिए ऊपर हमारा क्या हो गया, क्या कर रहा हूँ मैं, माइनस है भैया, अब गलती होने लग जाए फिर गलती होती रहती है, देख रहे हो, यानी फोर यहीं लिख देता हूँ यहाँ, तो आप देखेंगे four minus root fifteen upon, यहाँ देखेंगे ए प्लस बी और ए माइनस बी, यानी A square minus B square, तो चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा सोलह, माइनस रूट फिफ्टीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा फिफ्टीन हो जाएगा। आप देखेंगे फोर माइनस रूट फिफ्टीन और सोलह में से पंद्रह जाएगा कितना एक, जब एक का भाग इसमें लाएंगे तो सिर्फ क्या मिलेगा फोर माइनस रूट फिफ्टीन, यानी इस कॉट अल्फा की वैल्यू क्या आएगी फोर माइनस रूट फिफ्टीन। तो आप देखेंगे four minus root fifteen minus था भाई, तो आप इसे ब्रैकेट के अंदर बंद रखें, ठीक है। आप देखेंगे root fifteen plus four minus, minus बाहर लगा हुआ है तो ब्रैकेट के अंदर जो भी साइन है चेंज हो जाएंगे, minus four plus root fifteen. आप देखेंगे ये फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, रूट फिफ्टीन रूट फिफ्टीन कितना हो जाएगा रूट टू रूट फिफ्टीन, ये मत कहते ना रूट थर्टी, ठीक है, इस तरीके से नहीं होगा भाई। कितनी बार रूट पंद्रह है, दो बार है तो दो बार आएगा, रूट फिफ्टीन हो जाएगा, टू रूट फिफ्टीन, ये हमारा आंसर हो जाएगा। कौन सा आंसर हो जाएगा, आ, आप देखेंगे सी ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे thirty one, question number thirty one. आज मैंने आपकी वीडियो थोड़ी लंबी कर दी, क्वेश्चन कम कराएं बुक से, वैसे तो क्वेश्चन बहुत करा दिए लेकिन बुक से कम कराए हुए क्वेश्चन है ना, और मुझे लग रहा थोड़ी इंक भी कम सी हो रही है। चलिए एक क्वेश्चन और कर लेते हैं अभी। क्वेश्चन नंबर देखेंगे thirty one, sine theta into tan theta, sine theta into tan theta minus minus sec theta. तो भाई अगर आपको पटाखे की आवाज़ आ रही हो तो थोड़ा कंप्रोमाइज़ करें, क्योंकि भाई दिवाली का समय है और बच्चे बाहर भाई पटाखे चटका रहे हैं तो उन्हें रोक नहीं सकते, हालांकि हो सकता आवाज़ ना भी आ रही हो। चलिए इसे सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे sine theta into tan theta क्या लिख सकते हैं, आप देखेंगे sine theta upon cos theta लिख सकते हैं भाई, माइनस कॉस थीटा को, सॉरी सेक थीटा का लिख देंगे वन अपॉन कॉस थीटा। आप देख रहे हैं यहाँ भी कॉस थीटा, यहाँ भी कॉस थीटा, एलसीएम क्या आएगा कॉस थीटा आएगा, ऊपर क्या हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, क्योंकि sine theta into sine theta क्या होगा sine square theta, sine square theta minus one upon cos theta. समझ रहे भाई, कॉस थीटा यहाँ भी है, कॉस थीटा यहाँ भी, तो एलसीएम क्या आएगा कॉस थीटा ही आएगा, ऊपर हमारा क्या हो जाएगा sine square theta minus one. आप देखेंगे sine square theta minus one, ये तो मेरा कोई फॉर्मूला नहीं होता, अगर यहाँ माइनस कॉमन ले लूँ तो ये बन जाएगा one minus sine square theta, और जब भी माइनस कॉमन लेता हूँ यानी कि साइन चेंज हो जाता है, जो प्लस का हो तो माइनस का हो जाता है, तो माइनस का हो तो प्लस का होता है, जैसे माइनस का था प्लस का बन गया, प्लस का था ये माइनस का बन गया, माइनस कॉमन लेने पर। नीचे आप देखें क्या कॉस, ऐसा मैंने क्यों किया क्योंकि आप देखिए हमारा फॉर्मूला होता है कॉस स्क्वायर थीटा बराबर one minus sine square theta, ये फॉर्मूला होता है, इस वजह से मैंने चेंज किया, यानी कि इसकी जगह अब हम क्या लिख देंगे कॉस स्क्वायर थीटा, इसकी जगह क्या लिख देंगे cos square theta minus cos square theta upon cos theta. आप देखेंगे प्लस है और ये क्या है, सॉरी ये कॉस थीटा और स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, यानी सिर्फ आंसर जाएगा हमारा क्या आएगा माइनस का कॉस थीटा, ये आंसर हो जाएगा।
माइनस का कॉस थीटा, यानी कि आपका जो आंसर है वो हो जाएगा first option. Question number thirty two देखेंगे, cos theta plus sine theta, cos theta plus sine theta क्या पूछा है इसने, cos theta plus sine theta का मान महत्तम होगा। Cos theta plus sine theta का मान महत्तम कब होगा, इसने दिए हैं ऑप्शन कि थीटा बराबर आपका कितना हो, पैंतालीस तीस साठ नब्बे, पैंतालीस हो या फिर साठ हो या फिर नब्बे हो या फिर तीस हो, पैंतालीस साठ तीस नब्बे आगे पीछे करने कोई दिक्कत नहीं, पैंतालीस साठ नब्बे तीस, इनमें से थीटा क्या हो जब आपका इसका cos theta plus sine theta हमारा महत्तम हो। तो क्या करेंगे भाई, हमें थीटा की वैल्यू रख के देखनी होगी कि कहाँ पर हमारा जो महत्तम आ रहा है। तो आप ध्यान रखें, हमेशा आपको सॉल्व करने की जरूरत है। जब भी आपको साइन और कॉस का पेयर मिलता है, साइन और कॉस का पेयर मिलता है, आपसे पूछा जाए कब महत्तम होगा, तो आप डायरेक्ट ही कर देंगे थीटा बराबर 45 डिग्री, थीटा बराबर 45 डिग्री। अगर आपको कह रहा हमें तो सॉल्व करके बताइए, तो आप क्या करें, आप खुद सॉल्व करिए, मुझे कराने की जरूरत नहीं, क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें हैं भाई। थीटा की जगह आप 45 लिखते हैं, कॉस 45 प्लस साइन 45, देखिए आपको सॉल्व करके क्या आ रहा है। फिर आप रखें देखिए कॉस 60 साइन 60, फिर देखिए सॉल्व करके क्या आ रहा है, फिर कॉस 90 साइन 90। आप देख लें सॉल्व करने के बाद कौन सा नंबर हमारा बड़ा आ रहा है, वही हमारा आंसर हो जाएगा। यानी थीटा की वैल्यू कौन सी रखने पर हमारे इसकी वैल्यू ज़्यादा आ रही है, वही आंसर हो जाएगा। आप देखेंगे थीटा बराबर 45 रखने पर आपको सबसे बड़ा नंबर मिलेगा। एक तो क्वेश्चन आपका ये बन गया। यहाँ से और क्वेश्चन क्या बन सकता है, आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताना cos theta plus sine theta का महत्तम मान क्या होगा। थीटा ने पूछे, वो पूछे महत्तम मान क्या होगा, मैक्सिमम वैल्यू, महत्तम मान, मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी इसकी, मैक्सिमम वैल्यू। तो आप याद रखें A sine theta plus B cos theta, अगर इसकी फॉर्म में आता है A sine theta plus B cos theta के फॉर्म में आता है तो आपको मैक्सिमम वैल्यू हमारी होती है root A square plus B square. अगर आपसे मिनिमम वैल्यू पूछे यानी कि न्यूनतम मान पूछे तो माइनस वहां लगा देंगे, स्क्वायर रूट के अंदर A square plus B square, square root के अंदर A square plus B square. महत्तम पूछेगा मैक्सिमम वैल्यू प्लस और ए माइनस, यानी अगर मैं आपसे पूछूं बताना इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी तो आप क्या कहेंगे, ए की जगह कितना है यहाँ पर वन है और बी की जगह क्या वन है। भाई ए और बी क्या है, साइन और के साइन और कॉस के कोफिशिएंट गुणांक हैं। यहाँ देखिए कॉस के साथ कुछ नहीं दिया यानी कि वन है, साइन के साथ यहाँ भी कुछ नहीं यानी कि ए और बी क्या है दोनों बराबर क्या है वन वन है। यानी मैक्सिमम वैल्यू अगर यहाँ से पूछें तो आप देखेंगे रूट वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर यानी कि स्क्वायर रूट टू। अगर मिनिमम पूछेगा तो वन प्लस वन और स्क्वायर रूट के अंदर माइनस हो जाएगा, वन और वन कितना टू, यानी कि माइनस रूट टू। तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है और आप देखें आपको आगे क्वेश्चन भी मिलेंगे। तो लिख लेना यदि A sine theta plus B cos theta हो तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी root A square plus B square, minimum value root A square plus B square, ये हो जाएगा। आप देखेंगे क्वेश्चन कौन सा भाई, ये हो गया इसका। तो क्वेश्चन नंबर देखेंगे थर्टी थ्री, ये क्वेश्चन ऐसे हैं कि मुझे बताने वाले हैं नहीं, लेकिन फिर भी बता रहा हूँ जो अगला क्वेश्चन आ रहा है, क्योंकि बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है। क्या दिया है भाई, कॉट थ्री कॉट थीटा बराबर फोर अपॉन थ्री है, थ्री कॉट थीटा बराबर फोर, तो यहाँ से देखना कॉट थीटा क्या हो जाएगा, कॉट थीटा क्या हो जाएगा four upon three by three का डिवाइड लग जाएगा। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के आपके दो तरीके हो सकते हैं, क्या क्या हो सकते हैं देखना। जैसे हमसे पूछा है इसने कि five sine theta plus three cos theta, five sine theta plus three cos theta upon, upon क्या दिया भाई, अपॉन दिया five sine theta minus three cos theta, five sine theta minus three cos theta, इसकी वैल्यू निकालनी है हमें, ठीक है। तो इसके आपके दो तरीके हो सकते हैं। पहला तरीका क्या, जैसे आप देख रहे हैं इसको आपको कॉट बनाना है, क्योंकि यहाँ हमें कॉट थीटा की वैल्यू मालूम पड़ेगी फोर अपॉन थ्री। तो यहाँ कॉट कैसे बन सकता है, तो आप देखेंगे कॉट क्या होता है, कॉट थीटा बराबर कॉस थीटा बट्टे साइन थीटा। तो आप साइन से यहाँ डिवाइड कर दे, साइन से यहाँ, तो साइन से साइन ये तो कैंसिल हो जाएगा और ये क्या बन जाएगा, कॉट बन जाएगा। इसी तरीके से आपका, चलो करके दिखा देता हूँ, कोई बात नहीं, टाइम लगेगा, बेवजह फायदा क्या है। आप देखेंगे ऐसे समझ लिए, कॉस डिवाइड यहाँ करेंगे साइन से, तो साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा, कॉस अपॉन साइन क्या हो जाएगा, कॉट हो जाएगा। तो आप देखेंगे फाइव प्लस ये कॉट बन गया और कॉट की वैल्यू कितनी फोर अपॉन थ्री, यानी three into four upon three. इसी तरीके नीचे फाइव इंटू साइन का यहाँ भी डिवाइड करना, जो भी डिवाइड करें ऊपर भी और नीचे भी सेम करना हो, तो साइन से साइन यहाँ भी cancel, minus three into cos बट्टे साइन ये भी क्या हो जाएगा, ये भी कॉट हो जाएगा, कॉट की वैल्यू कितनी फोर अपॉन थ्री। आप देखेंगे थ्री से थ्री आपका कैंसिल, थ्री से थ्री कैंसिल, पाँच और चार कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा, अपॉन पाँच में चार एक, यानी नाइन अपॉन वन, यानी कि नाइन आपका आंसर आ जाएगा। दूसरा तरीका क्या है, मैंने आपसे क्या बोला था, जब भी आपको sine cos tan cosec sec किसी की वैल्यू मालूम पड़ जाए तुरंत आप क्या बनाए, राइट एंगल ट्रायंगल बनाए, समकोण त्रिभुज बना दें। इसे थीटा मान लिया मैंने, आप देख कॉट थीटा वाला फोर अपॉन थ्री है, फोर अपॉन थ्री कॉट क्या होता है, आधार बट्टे लंब, यानी आधार हमारा थ्री है, सॉरी आधार हमारा फोर है और लंब कितना थ्री, ठीक है भाई, आधार बट्टे लंब, आधार फोर लंब थ्री, और ये हमारा कितना हो जाएगा पाँच। अब क्वेश्चन के अंदर कुछ भी पूछे कोई दिक्कत नहीं, आप देखेंगे कैसे करेंगे, ये अभी दूसरा तरीका बता रहा हूँ आपको। Five into sine theta, sine theta क्या होता है, लंब बट्टे कर्ण, तो लंब कितना थ्री, कर्ण कितना फाइव, यानी कि three upon five plus three into cos theta क्या होता है, आधार बट्टे कर्ण, आधार कितना चार, कर्ण कितना पाँच, यानी कि four upon five upon five into sine theta, sine theta क्या होगा, लंब बट्टे कर्ण, लंब थ्री कर्ण कितना फाइव, यानी कि थ्री अपॉन फाइव, ठीक है ना, हाँ। Minus three into cos theta क्या होता है भाई, कॉस थीटा होता है आधार बट्टे कर्ण, आधार कितना हमारा फोर और कर्ण कितना फाइव, फोर अपॉन फाइव। एक तरीका आपका ये भी हो सकता है, ये थोड़ा सा मुझे लग रहा है लेंथ है, पहले वाला सही था। तो आप देखेंगे नहीं लेंथ तो ये भी नहीं रहेगा, कैंसिल हो जाएगा ना, फाइव से फाइव कैंसिल, यहाँ भी फाइव से फाइव कैंसिल है, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा तीन चौके बारह और ये हमारा पाँच है, तो आप देखेंगे थ्री प्लस, उससे तो थोड़ा लेंदी हो ही गया है पर कोई बात नहीं, three minus twelve upon five. आप इसे सॉल्व करेंगे, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह बारह कितना हो जाएगा सत्ताईस, भाई पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह और बारह सत्ताईस, सत्ताईस बट्टे कितना हो जाएगा पाँच अपॉन पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह में बारह जाएगा कितना बचेगा थ्री अपॉन फाइव, फाइव से फाइव कैंसिल हो जाएगा, थ्री से हो जाएगा नाइन, यानी आपका आंसर आ जाएगा नाइन। ये समझ गए। दूसरा और चौथा नंबर कैंसिल होता है, दूसरा और चौथा आपस में, और थ्री से कैंसिल हो जाएगा नाइन हो जाएगा आंसर। तो किसी भी तरीके से कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन दे रखेंगे thirty four, question number thirty four. आज क्वेश्चन मुझे लगा बहुत कम रह गया है, पर वीडियो कितनी भी लंबी हो जाए भाई चालीस क्वेश्चन तो मैं कराऊंगा आपको भाई, चालीस तो आपको मैं कराऊंगा ही कराऊंगा। तो आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर दिया है, छः क्वेश्चन और हैं जो कि हम फटाफट से करेंगे, बहुत जल्दी करेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। थर्टी फोर देखेंगे, साइन, सॉरी लिखने की जरूरत नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा हमेशा धनात्मक है, निम्नलिखित में से कौन सा हमेशा धनात्मक है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले मुझे एक चीज़ बताइए, अगर मैं किसी भी नंबर का आपसे स्क्वायर पूछूं, चाहे वो पॉजिटिव का हो चाहे नेगेटिव का हो, जैसे आपसे पूछूं टू का स्क्वायर क्या होगा, टू का स्क्वायर कितना होगा फोर। अगर मैं पूछूं माइनस टू का स्क्वायर क्या होगा, तब भी आप देखेंगे फोर होगा। भाई आप देख रहे हैं टू का स्क्वायर फोर और माइनस का पूछा तब भी हमारा किस में आया, प्लस में आया। यानी कि स्क्वायर हम किसी भी नंबर का करें, चाहे पॉजिटिव का करें चाहे नेगेटिव का करें, हमेशा रिजल्ट जो आएगा हमारा किस में आता है, प्लस का आता है। तो आप देखिए इसमें यही पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा हमेशा धनात्मक है, कौन सा धनात्मक है। तो यहाँ से आप समझ जाएंगे कि जिस पर स्क्वायर होगा वही हमारा धनात्मक हो जाएगा। तो आप देखिए आपका जो सी ऑप्शन है sine square x plus cos square y, ऐसे हम लिख सकते हैं साइन एक्स का square plus cos plus cos y का स्क्वायर, ठीक है। इसकी वैल्यू चाहे कुछ भी हो, चाहे प्लस में आए चाहे माइनस में आए, आप देखेंगे आपका आंसर हमेशा प्लस आएगा। जैसे मान लीजिए x मैंने मान लिया जीरो, तो बताना साइन जीरो की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी, और जीरो का स्क्वायर जीरो प्लस, अब मैंने y मैंने मान लिया 120, y क्या मान लिया मैंने 120। आप देखिए कॉस 120 की वैल्यू होती है माइनस में, और माइनस में कितने होती है, माइनस में होती है वन अपॉन टू, और ये हमारा क्या है स्क्वायर जीरो हो गया हमारा था जीरो। अब पता नहीं माइनस है लेकिन इस पर स्क्वायर लगा हुआ है, आएगा तो हमारा फिर भी प्लस में, यानी वन अपॉइंट टू का स्क्वायर कितना आएगा वन अपॉइंट फोर, यानी हमारा यहाँ से हमने देखा रिजल्ट क्या आया पॉजिटिव आ रहा। आप यहाँ से हमेशा देखेंगे कि आपको यहाँ से हमेशा जो वैल्यू मिलेगी वो किस में मिलेगी, प्लस में मिलेगी। आपके दिमाग में अच्छा तो हमें चेक करने की जरूरत नहीं, सी ऑप्शन हो जाएगा, लेकिन आपके दिमाग में देख रहे होंगे डी में दे रखा है सभी, तो क्या पता भाई और भी और भी जो दो ऑप्शन हैं क्या पता उनसे भी हमारी प्लस आ जाए, तो इसे भी रख के देख लेते हैं। अगर यहाँ सभी ना होता, चौथा कोई और ऑप्शन होता, तो आप यहाँ डायरेक्ट ऑप्शन इस तरीके से देख सकते हैं। लेकिन आप हो सकता है एक जो सेकंड ऑप्शन है वहाँ भी आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये भी तो हमारा स्क्वायर है, sine x square plus sine x square plus cos y square, ये भी तो स्क्वायर है, यहाँ भी तो हो जाएगा। तो भाई साहब जो पहले वाला लिखा था और ये जो लिखा है दोनों अलग है। इस चीज़ को हम इस तरीके से नहीं लिख सकते, इस चीज़ को हम इस तरीके से नहीं लिख सकते, ठीक है। तो देखेंगे आप यहाँ कुछ भी वैल्यू होगी, जैसे मान लीजिए साइन एक्स बराबर जीरो ले लिया तो साइन जीरो की वैल्यू जीरो हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ बाई की वैल्यू कुछ भी ले लिया आपने, जैसे मान लो बाई की वैल्यू आपने ले ली प्लस कॉस साठ ले लिया, सॉरी तीस ले लिया, तीस, लेकिन तीस पर स्क्वायर लगा हुआ है, तीस पर स्क्वायर यानी कि नौ सौ हो जाएगा, तो कॉस नौ सौ की वैल्यू मुझे क्या पता प्लस में आएगी माइनस में आएगी, किसी में भी आ सकती है भाई, ठीक है। तो ये तो आपका सेकंड ऑप्शन तो होगा ही नहीं। फर्स्ट ऑप्शन आप देखेंगे sine sine mod x plus cos mod y, sine mod x plus cos mod y, ये तो देखना पहले तो मॉड का मतलब समझिए, ये जो आप साइन देख रहे हैं किसका, मॉड का। मॉड का मतलब है इस मॉड के अंदर चाहे हमें हमारी वैल्यू माइनस में हो चाहे हमारी वैल्यू प्लस में हो, हमेशा वो प्लस में ही रहती है। तो आपके दिमाग में आ रहा होगा इसका मतलब ये भी हमारा प्लस हो सकता है, ये प्लस नहीं होगा। कैसे देखना, ये हमारा प्लस होगा लेकिन ये जरूरी नहीं इसकी जो वैल्यू होगी वो हमेशा प्लस रहे। तो जैसे मैंने x बराबर जीरो मान लिया और y बराबर वन ट्वेंटी, तो आप देखेंगे sine mod zero plus cos mod one twenty, तो देखेंगे ये हो जाएगा साइन जीरो, मॉड खत्म करेंगे साइन जीरो प्लस कॉस एक सौ बीस। अब आप देखें साइन जीरो की वैल्यू जीरो और प्लस कॉस 120 की वैल्यू होती है माइनस वन बाई टू, तो आप देखें zero minus one by two यानी हमारा मिला माइनस वन बाई टू, यानी कि यहाँ से हमारा हमेशा जो है प्लस में वैल्यू हमें प्राप्त नहीं होगी, इस वजह से जो आपका जो आंसर है वो सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे हम थर्टी फाइव, क्वेश्चन नंबर देखेंगे थर्टी फाइव, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव और थर्टी फाइव दिया है seven sine square theta plus three cos square theta, seven sine square theta plus three cos square theta बराबर हमें दिया है फोर, बराबर क्या दिया, फोर दिया। हमसे पूछ रहा है टेन स्क्वायर थीटा का मान, टेन स्क्वायर थीटा, बहुत सिंपल है। आप देखिए यहाँ साइन है यहाँ कॉस है, आप किसी को एक में चेंज कर लीजिए, जैसे साइन स्क्वायर थीटा है, मैं कॉस को चेंज कर रहा हूँ साइन में, कॉस स्क्वायर थीटा बराबर होता है one minus sine square theta बराबर होगा फोर हमारा। आप देखेंगे seven sine square theta plus इस थ्री का अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री का वन में करेंगे थ्री और ये माइनस प्लस माइनस माइनस और थ्री साइन स्क्वायर थीटा बराबर फोर। आप देखेंगे seven sine square theta minus three sine square theta क्या हो जाएगा, सेवन माइनस थ्री माइनस करेंगे four, seven four sine square theta और देखेंगे आप बराबर इस थ्री को फोर की तरफ ले जाएंगे तो बताना फोर में से थ्री माइनस करेंगे कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। आप यहाँ से देखेंगे साइन स्क्वायर थीटा बराबर हो गया वन अपॉन फोर, इस फोर का डिवाइड लगा दिया, मुझे साइन थीटा निकालना है तो दोनों तरफ क्या लगा दूंगा, स्क्वायर रूट लगा दूंगा। तो साइन स्क्वायर थीटा का जो स्क्वायर रूट होगा वो कितना हो जाएगा साइन थीटा, और वन अपॉन फोर का क्या हो जाएगा वन अपॉन टू, भाई वन का स्क्वायर रूट वन, फोर का स्क्वायर रूट कितना टू, फोर का स्क्वायर रूट कितना टू, यानी साइन थीटा की वैल्यू हमारी आ गई वन बाई टू। आप देखेंगे साइन थीटा बराबर, ये जो वन बाई टू है साइन में किसकी वैल्यू होती है, साइन में किसकी वैल्यू होती है, अगर इधर साइन है तो इधर भी साइन देखेंगे, अगर यहाँ कॉस होता तो यहाँ भी कॉस देखते, अगर इधर कॉट आता तो इधर भी कॉट, अगर इधर टेन आता तो इधर भी टेन देखते। यहाँ मुझे साइन आया तो मुझे यहाँ साइन की वैल्यू देखनी होगी, वन बाई टू किसमें होती है, आप देखेंगे साइन तीस की वैल्यू वन बाई टू, यानी साइन से साइन कैंसिल, यानी कि थीटा की जो वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी तीस डिग्री, थीटा की वैल्यू तीस डिग्री। मुझे चाहिए टेन स्क्वायर थीटा, तो हम क्या करेंगे टेन स्क्वायर थर्टी थीटा की वैल्यू, और टेन थर्टी की वैल्यू होती है one upon root three, one upon root three, square है तो स्क्वायर लगा देंगे, वन अपॉन रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा वन अपॉन थ्री, वही वन का स्क्वायर वन और रूट थ्री का स्क्वायर कितना है थ्री, यही मेरे प्यारे भाई आंसर हो जाएगा वन अपॉन थ्री, यानी कि आपका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर देखेंगे थर्टी सिक्स, क्वेश्चन नंबर देखेंगे thirty six, question number thirty six देखेंगे आप क्या दिया भाई, इसमें दिया है one plus cos theta upon one minus cos theta, square root के अंदर है one plus cos theta upon one minus cos theta. हम क्या करेंगे यहाँ पर देखो, जो नंबर नीचे है, जो नंबर नीचे है उसके अपोजिट से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो माइनस है यहाँ <clears throat> साइन चेंज करके, साइन चेंज करके तो वन प्लस कॉस थीटा, समझ गए। जो भी नंबर हमारा नीचे है, सॉरी हाँ वन माइनस कॉस है तो हमें साइन देखना होगा, यहाँ अगर यहाँ साइन माइनस का है तो ऊपर प्लस कर देंगे, अगर यहाँ प्लस होता तो ऊपर माइनस का कर देंगे, और अंदर ऊपर और नीचे दोनों यहाँ करेंगे। तो आप देखेंगे one plus cos theta, one plus cos theta क्या हो जाएगा, वन प्लस कॉस थीटा का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। नीचे आप देखें one minus cos theta, one plus cos theta, ये फॉर्मूला बनाएगा A plus B A minus B, यानी A square minus B square, यानी वन का square minus cos square theta और स्क्वायर रूट के अंदर है। तो बताएं वन का स्क्वायर क्या होगा, वन ही होगा, और one minus cos square theta हमारा फॉर्मूला किसका होता है, साइन स्क्वायर थीटा के। आप देखें ऊपर हमारा हो गया वन प्लस कॉस थीटा का स्क्वायर अपॉन, ये जो फॉर्मूला हमारा किसका होता है, साइन स्क्वायर थीटा के स्क्वायर रूट के अंदर। तो आप देखिए वन प्लस कॉस थीटा हो जाएगा ऊपर, स्क्वायर रूट हट जाएगा हमारा, स्क्वायर रूट कहाँ से, इससे हमारे खत्म हो जाएगा, और इससे ठीक है कितना होगा नीचे साइन थीटा। लेकिन आप देखें इस तरीके से आपका कोई भी ऑप्शन नहीं, तो इस चीज़ को हम क्या लिख सकते हैं, देखना ऊपर प्लस माइनस कुछ भी हो और नीचे हमारा जो भी एलसीएम उसे हम अलग अलग करके लिख सकते हैं, यानी one upon sine theta plus cos theta upon sine theta, sorry इधर दिखाई नहीं दे रहा होगा, इधर लिख देता हूँ, one upon sine theta plus cos theta upon sine theta. इस चीज़ को अलग अलग आप देखें जब इसको सॉल्व करेंगे तो आपको यही मिलेगा, ऊपर जो भी है ऊपर ऊपर वाले नंबरों को प्रत्येक के नीचे जो हमारा एलसीएम उसे लिख देते हैं। तो वन अपॉन साइन क्या होता है, वन अपॉन साइन होता है कोसेक थीटा प्लस कॉस बट्टे साइन क्या होता है कॉट थीटा, ये आपका आंसर हो जाएगा cosec theta plus cot theta, यानी कि ये ऑप्शन। अब भाई मैं थोड़ा इंक इसमें डाल लेता हूँ, बहुत ज़्यादा कम हो रही है मुझे ऐसा लग रहा है। आप क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पढ़ें तब तक, और थर्टी नंबर थर्टी सेवन आपका आसान क्वेश्चन है ये भी, तो जल्दी से आप फटाफट से करिए भाई, फटाफट से करिए <laughs> ठीक है।
अगर स्पीड ज़्यादा लग रही हो तो मुझे बता देना भाई, हालांकि मुझे लग रहा है थोड़ी सी आज स्पीड मैंने बढ़ा दी है, पर ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी, है ना। पर ऐसा नहीं है कि आपको समझ नहीं आ रहा होगा, आपके लिए समझ तो आ रहा होगा, है ना। चलिए बात ऐसी है, देखो क्वेश्चन भी ज़्यादा भी कराने हैं, ठीक है, और जल्दी करना है क्योंकि भाई हमारा एग्जाम भी है और समझ में भी आना चाहिए और जल्दी भी करना चाहिए, है ना, दोनों ही चीज़ें हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे आप, थर्टी सेवन था, sine theta upon one plus cos theta, sine theta upon one plus cos theta plus one plus cos theta upon sine theta बराबर क्वेश्चन मार्क। हम क्या करेंगे, डायरेक्ट ही क्या ले लेंगे, एलसीएम ले लेंगे। क्वेश्चन सही लिखा है मैंने, बिल्कुल सही है भाई। हम डायरेक्ट ही क्या ले लेंगे, एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम लेंगे यानी इसका इधर मल्टीप्लाई, इसका इधर और इन दोनों का आपस में। साइन थीटा का साइन थीटा मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा प्लस इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे स्क्वायर बन जाएगा वन प्लस कॉस थीटा, क्योंकि दोनों जगह क्या सेम है, ये भी वन प्लस कॉस थीटा, ये भी one plus cos theta, square हो जाएगा अपॉन इन दोनों का आपस में, यानी कि साइन थीटा और ब्रैकेट के अंदर वन प्लस कॉस थीटा। आप देखेंगे साइन स्क्वायर थीटा प्लस इसका स्क्वायर खोलेंगे तो वन का square one plus cos square theta plus cos square theta plus two cos theta. समझ आया भाई? ये हमारा ए प्लस बी वाले होल स्क्वायर से फॉर्मूला खोल लेंगे। ए स्क्वायर यानी एक वन का square one plus cos square theta plus two into one into cos theta, two into one क्या होगा, टू होगा, और ये हमारा कॉस थीटा अपॉन नीचे क्या देखेंगे आप, साइन थीटा और ब्रैकेट के अंदर one plus cos theta, one plus cos theta. आप देखें sine square theta plus cos square theta, sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन होता है। Sine square theta plus cos square theta का वन होगा, प्लस वन ये है हमारा, plus two cos theta upon sine theta और ब्रैकेट के अंदर वन प्लस कॉस थीटा। आप देखेंगे वन प्लस वन क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, वन प्लस वन टू, यहीं लिख दूँ, चलो लिख देता हूँ एक स्टेप और, कोई बात नहीं, और ये हो जाएगा साइन थीटा और वन प्लस कॉस थीटा। आप देखेंगे ये हमारा टू कॉमन आ जाएगा तो ब्रैकेट में आ जाएगा one plus one plus cos theta upon sine theta और ब्रैकेट के अंदर वन प्लस कॉस थीटा। समझ रहे हैं ना, टू कॉमन आ गया, यहाँ बचा वन प्लस कॉस थीटा और नीचे हमारा है ये, आप देखिए इससे हमारा ये कैंसिल हो जाएगा, यानी टू अपॉन साइन थीटा, और टू अपॉन साइन थीटा क्या ले सकता हूँ, टू कोसेक थीटा, ये आपका आंसर हो जाएगा टू कोसेक थीटा। आप देखिए आंसर हो जाएगा। अच्छा इसी में दिया है हमारा answer two upon sine theta, इसी के फॉर्म में दिया है भाई, इसी के फॉर्म में दिया है, डायरेक्ट यही दिया है, इधर ही लिख देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, टू अपॉन साइन थीटा। अगर इस तरीके से नहीं होता तो हमारा आंसर क्या होता, टू कोसेक थीटा, तो हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखें थर्टी एट, बस तीन क्वेश्चन और है भाई, फटाफट से इन्हें भी कर लेते हैं, तीन क्वेश्चन और, उसके बाद जय माता दी, <laughs> ठीक है, अगली क्लास देखेंगे।
आप ऐसा ना सोचें कि मुझे हमें जो बीस ही क्वेश्चन कराएं, पूरा एक घंटा हो गया। तो आप देखें बीस क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन मैंने बहुत ज़्यादा करा दिए है ना, बुक के भले ही बीस हों। Question thirty eight, tan thirty five into tan fifty five, tan thirty five into tan fifty five bracket और बराबर दिया हमें, बराबर दिया साइन ए, बराबर दिया हमें साइन ए। हमसे पूछा है, हमसे पूछा है एंगल ए डिग्री किसके बराबर, एंगल ए। कितना सिंपल है, अगर आपने कल वाली क्लास देखी है तो आपको जरूर पता होगा, मैं लिखा था tan A into tan B, tan A into tan A बराबर वन होता है। कब? जब ए प्लस बी की वैल्यू 90 डिग्री हो। तो आप देखेंगे tan A into tan B, A की जगह थर्टी फाइव, बी की जगह फिफ्टी फाइव, बता थर्टी फाइव फिफ्टी फाइव ऐड करने पर क्या नाइन्टी मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। और जब नाइन्टी मिलेगा तो इसकी वैल्यू भी क्या होगी, वन होगी, यानी हमारा क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। यानी कि साइन ए, साइन ए बराबर, ये हमारा साइन था ना, साइन ए बराबर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब हमें क्या देखना है, अगर इधर साइन है तो यहाँ भी देखेंगे साइन में ये वन किसकी वैल्यू होती है, तो आप देखेंगे साइन ए बराबर साइन हमारा होता है 90 डिग्री के, किसके भाई, साइन नब्बे की वैल्यू वन होती है, साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा, ए बराबर क्या हो जाएगा 90 डिग्री। हमसे यही तो पूछा था कि ए बराबर कितना हुआ, ए बराबर 90 डिग्री, बस ये क्वेश्चन है आपका। सी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर देखेंगे थर्टी नाइन, थर्टी नाइन क्वेश्चन ऐसा है कि बेवजह पूछ लिया, हमसे पूछने की कोई ज़रूरत ही नहीं थी, लेकिन कोई बात नहीं, पूछा है तो बताना तो पड़ेगा भाई, क्योंकि भाई एग्जाम के अंदर तो हमें नंबर चाहिए ना। क्यों, क्या दिया है, पहला ऑप्शन देखेंगे निम्नलिखित, इसमें बोला निम्नलिखित में से कौन सा संभव है, तो पहला ऑप्शन देखेंगे टेन थीटा बराबर वन, टेन थीटा बराबर वन, पहला ऑप्शन टेन थीटा बराबर वन। तो बताना ये जो वन है टेन में किसकी वैल्यू होती है, आप देखेंगे ये होती है हमारी टेन पैंतालीस की वैल्यू, यानी हमारे यहाँ से थीटा की वैल्यू कितनी निकलेगी, 45 डिग्री निकलेगी। तो आप देखेंगे तो कॉस थीटा है, थीटा में पैंतालीस, थीटा मालूम पड़ेगा कितना पैंतालीस, क्या कॉस पैंतालीस की वैल्यू रूट टू होती है भाई? क्या कॉस 45 की वैल्यू रूट टू होती है? बिल्कुल नहीं होती। कॉस 45 की वैल्यू होती है वन अपॉन रूट टू, यानी कि हमारा जो पहला ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। समझ गए। इसी तरीके से देखेंगे सेकंड, टेन साठ सॉरी टेन थीटा बराबर दिया one upon root three, tan theta बराबर वन अपॉन रूट थ्री। तो मुझे एक चीज़ बताना, ये जो वन अपॉन रूट थ्री है टेन में किसकी वैल्यू होती है, आप देखेंगे टेन थर्टी की वैल्यू होती है, यानी यहाँ से मुझे थीटा की वैल्यू मालूम पड़ी कितनी, तीस डिग्री, थीटा की वैल्यू कितनी, तीस डिग्री। तो मुझे बताना कॉस तीस वैल्यू, क्या कॉस तीस की value root three upon two होता है? बिल्कुल होता है भाई, कॉस तीस की value root three upon two तो होती है, यानी ये मेरा सेकंड ऑप्शन सही है, मुझे आगे ऑप्शन चेक करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन भी कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर देखेंगे हम चालीस, इसमें कुछ नहीं था भाई। क्वेश्चन नंबर चालीस देखेंगे, cos square five degree, cos square five degree plus cos square ten degree प्लस, बहुत प्यारा सा question, plus cos square, cos square 90 degree, cos square 90 degree, ठीक है, बराबर। ये पूछ रहा है ये किसके बराबर होगा। कितना आसान क्वेश्चन, इस पर मैं एक दो क्वेश्चन और कराऊंगा आपके लिए। तो देखें जब भी आपको क्वेश्चन के अंदर, एग्जाम के अंदर इस तरीके से क्वेश्चन मिले, या तो साइन स्क्वायर के साथ मिले या फिर आपको कॉस स्क्वायर के साथ मिले, किसी के भी साथ मिले, तो सबसे पहले आपको क्या करना है चेक, आपको ये देखना है कि लास्ट जो फर्स्ट नंबर है हमारा और जो लास्ट नंबर है, क्या दोनों को ऐड करने पर 90 हो रहा है, क्या 90 हो रहा है। आप देखेंगे ये 5 है, ये 90 है, ये तो ऐड करके 95 हो जाएगा, लेकिन मैंने क्या बताया 90 होना चाहिए। तो देखना 90 होगा कैसे, आप देखेंगे 5 10 कितने गैप है, 5 का, यानी 5 10 15 20 25 होगा। तो बताना 5 का गैप है तो 90 से पहले क्या होगा, आप देखेंगे 90 से पहले क्या होगा, 85 होगा। भाई 85 ही क्यों होगा, क्योंकि 5 का डिफरेंस है, तो क्या होगा 85। आपको क्या देखना है, वहीं तक सीरीज लेनी है जहां तक फर्स्ट और लास्ट का ऐड करने पर 90 मिल जाए। आप देखेंगे 5 है और 85 दोनों को ऐड करेंगे क्या मिल जाएगा 95, सॉरी 90। अब आपको क्या करना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसके पदों की संख्या निकालनी है। पदों की संख्या कितने पद है, यानी 5 से लेकर 85 तक। तो पदों की संख्या कैसे निकालते हैं, नंबर सिस्टम अगर आपने पढ़ा है एस डी यादव का तो मैंने आपको बताया था। अन, पदों की संख्या निकालते हैं अंतिम पद माइनस प्रथम पद। अंतिम पद यानी कि 85, ये मत कहना कि भाई अंतिम पद तो 90 है, अभी मैं सिर्फ यहाँ तक की बात कर रहा हूँ, तो अभी ये भूल जाइए अभी है कि नहीं है, सिर्फ यहाँ तक। तो अंतिम पद क्या 85 माइनस प्रथम पद 5 अपॉन पदों में अंतर कितना है, तो पदों में अंतर कितना है, 5 का अंतर है भाई, 5 प्लस 1, यहाँ से हमारा क्या निकलता है पदों की संख्या। 85 माइनस 5 कितना 80 हो जाएगा, डिवाइड बाई 5 प्लस 1। इस 5 का भाग 80 में लगाएंगे कितना हो जाएगा, 5 का भाग 80 में लगाएंगे 16, 16 और 1 कितना 17, यानी पदों की संख्या हमारी निकली 17। पदों की संख्या कितनी निकली 17। अगर मेरा सिर्फ यहीं तक आंसर देना होता तो हमारा आंसर जो होगा इस 17 को आपको 2 से डिवाइड और करना होगा, यानी कि हमारा आंसर हो जाएगा आठ सही एक बट्टे दो। आंसर नहीं अभी, सॉरी, सिर्फ यहाँ तक का आंसर कितना हो जाएगा आठ सही एक बट्टे दो, लेकिन मेरा ये और बाकी है। तो आप देखेंगे प्लस कॉस 90 की वैल्यू क्या होती है, आप देखेंगे कॉस 90 की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। तो आप देखेंगे आंसर हमारा सिर्फ यही हो जाएगा आठ सही एक बट्टे दो आंसर। बस एक क्वेश्चन और ले रहा हूँ अभी आपके लिए। अब ये तो कॉस वाला था, साइन पर और ले रहा हूँ एक, चलिए करिए उसे भी। आप देखेंगे लिखना क्वेश्चन एक और, जैसे मैं ले लिया sine square one degree plus sine square three degree plus sine square five degree plus dot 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 plus sine square eighty nine degree. अभी तो जो क्वेश्चन था कॉस वाला था, लेकिन मैं आपको साइन वाला करा रहा हूँ, वही रूल लगेगा। हम क्या देखेंगे फर्स्ट और लास्ट का देखेंगे, क्या 90 हो रहा है, बिल्कुल 90 हो रहा है। 1 और 89 क्या हो रहा है, नाइन्टी हो रहा है। क्या करेंगे, सबसे पहले पदों की संख्या निकालें। कैसे, लास्ट वाला पद माइनस प्रथम पद यानी वन अपन पदों में डिफरेंस एक और दो, कितने का डिफरेंस है, तीन का, सॉरी दो का डिफरेंस है, एक और तीन में डिफरेंस कितने का, दो का है, प्लस वन। यहाँ से हमारे पदों की संख्या निकलते हैं, एट्टी नाइन माइनस वन कितना हो जाएगा, eighty eight upon two plus one, यानी कि ये हो जाएगा हमारा चवालीस भाई दो का अट्ठासी चवालीस और एक यानी कि पैंतालीस। अभी हमारा आंसर नहीं आया है, अभी हमें क्या करना, आधा और करना होता है, फोर्टी फाइव अपॉन टू यानी कि twenty two complete one by two, बाईस सही एक बटे दो इसका आंसर हो जाएगा। तो आप इस तरीके से क्वेश्चन कर सकते हैं, साइन और कॉस के साथ आए तो आपको यही तरीका अपनाना है, ठीक है। इसका कॉन्सेप्ट भी है, बेसिक कॉन्सेप्ट, लेकिन उसे बता नहीं रहा हूँ, बता देता अगर आप कहेंगे तो। अगर आप यहाँ इस तरीके से कोई और क्वेश्चन आएगा तो हमें कॉन्सेप्ट बता दूँ, क्योंकि वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है, इस वजह से मैं इसको यहीं पर रोक रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से और भी आएगा तो आ, आपको मैं जो क्वेश्चन इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट बता दूंगा, ठीक है। तो आगे होगा समझ में, आपको क्या करना है, पदों की संख्या निकालनी है, पदों की संख्या जो भी निकले उसका आधा कर दे। आधा क्यों करते हैं ये आपको बेसिक जब कॉन्सेप्ट बताऊंगा तब बता दूंगा, अभी आप ट्रिक के तौर पर इसे याद रख लें, ठीक है। चलिए, तो आज हमने जो है चालीस तक क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए। और हाँ, जो पहले वाला जो चालीसवां जो क्वेश्चन था उसका आंसर क्या आ रहा था, डी ऑप्शन आ रहा था, आठ सही एक बट्टे दो। तो साथियों आज क्लास को मैं यहीं स्टॉप करता हूँ, और आपको क्लास कैसी लगी, अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.